नमस्कार दोस्तों, हाँ, मेरा नाम रामकृष्ण मिश्रा है। ऑन बिहाफ ऑफ KramfoTech मैं आज जो है Dr Sandeep Sengar को अपने शो में बुलाया हूँ। और Dr Sandeep Sengar अभी जो है Lecturer Computer Science Department में आ, काम कर रहे हैं, जो यूनिवर्सिटी का नाम है Cardiff Metropolitan University, जो यूके की one of the top university है। अगर हम डॉक्टर संदीप की पढ़ाई के बारे में बात करें तो इन्होंने PhD जो है IIT से हासिल किया है और इसके बाद इन्होंने Machine Learning एरिया में पोस्ट डॉक्टरल स्टडीज़ भी की है यूरोप की टॉप यूनिवर्सिटीज़ में। तो डिटेल जानकारी के लिए हम उन्हीं से चर्चा करेंगे। तो doctor Sandeep, thank you so much for you know finding your crucial time for us.
Yeah, thank you. Thank you very much, uh, uh, Mr. Ram.
So doctor Sandeep, सबसे पहले तो आप हमें ये बताइए कि आप आप उस टाइम को हमें बताइए कि आप जो है PhD को अपना करियर बनाने का जो है सपना कब देखा और आपने कहाँ से स्टार्ट किया कि नहीं मुझे एक डॉक्टरल डिग्री हासिल करना है।
देखिए मिस्टर राम, ये एक बहुत ही अहम क्वेश्चन है मेरे लिए और लाइक इस क्वेश्चन का जवाब देने के लिए मुझे अपना बिल्कुल स्टार्ट बिल्कुल बैकग्राउंड से आपको बताना पड़ेगा सब कुछ कि कैसे मेरा क्या रहा, क्योंकि मैं आ, आ, एक मीडियम फैमिली से बिलोंग करता हूँ।
हम्म।
I belongs to a medium class family और you can say like middle class family and like I started my education like uh, 10th and 12th from Agra.
हम्म। hmm. Hmm.
Fine. Uh, my father uh, is in police, so he was posted in one of the police station in Agra, and we were living with father.
हम्म।
तो उस टाइम पे uh, पापा के साथ रहते थे, तो मतलब वहीं पे इंटर कॉलेज था। सो यूपी बोर्ड से मैंने अपना हाई स्कूल और ट्वेल्थ किया। उसके बाद आ, आ, लेकिन आ, उसके बाद अपने मतलब नेटिव प्लेस पर शिफ्ट हो गए हम, ठीक है।
हम्म। हम्म।
और नेटिव प्लेस पे आ, मुझे मतलब मेरे पापा जी पुलिस में थे, घर में कोई भी टेक्निकल बैकग्राउंड वाला पीपल नहीं, पर्सन नहीं था, और इस वजह से like I don't know what to do and what not to do.
हम्म।
Fine.
Hmm. hmm.
So just I, I was aware about the things, and my mother and father aware about the things like BA is not good, BSc is good, and mathematics is a good subject. Fine.
Hmm.
So that's why I, I enrolled in one of the good um, school, uh, and I have taken admission in BSc, BSc Physics, Chemistry and Mathematics.
hmm. Hmm.
So मैं वहाँ एक फूलचंद बांग्ला कॉलेज है, पीसी बांग्ला कॉलेज हाथरस में, हाथरस का अच्छा कॉलेज है। तो मैंने सोचा कि चलो ठीक है, इसी में अपना स्टार्ट करते हैं बीएससी का, और ठीक ही है।
हम्म। हम्म।
और पता था बीटेक कुछ होता है और इंजीनियरिंग के लिए बीटेक होता है,
हम्म।
हम्म।
पर लेकिन उसके साथ मतलब कई सारी प्रॉब्लम्स थी। एक तो मुझे ये नहीं पता था कि एडमिशन कैसे होता है बीटेक में उस टाइम पे जब मैंने ट्वेल्थ किया था।
हम्म। हम्म।
और दूसरा थोड़ा फैमिली बैकग्राउंड भी उतना स्ट्रांग नहीं था। मतलब हमारे माइंड सेटअप था कि एक तो बीटेक में बहुत ज़्यादा फ़ीस जाती है, ये माइंड में सेट था, ठीक है?
हम्म। करेक्ट। हम्म।
और एज ए मैंने अपना family background middle class family बताया।
हम्म।
और दूसरा मुझे नहीं पता था कि कैसे एंट्रेंस एग्ज़ाम मतलब कहाँ से फॉर्म निकलेंगे, कैसे फॉर्म फिल करेंगे। तीसरा रीजन ये था कि मैं बहुत ही एक साई नेचर का पर्सन था बचपन से ही, बहुत मतलब शर्मीला स्वभाव का था, तो किसी से भी पूछने में बहुत कुछ मतलब डर लगता था, किसी बड़े आदमी से बात करने में या जो मेरे से एज से बड़ा कोई पर्सन है उससे बात करने में बहुत ज़्यादा मतलब हिचकिचाहट होती थी, कुछ मतलब पता नहीं क्या अंदर से था, मतलब बहुत ज़्यादा साई नेचर था।
हम्म। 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 हम्म।
तो इन सब कारणों से मैं मतलब बीटेक फॉर्म अप्लाई नहीं कर पाया, बीटेक नहीं कर पाया।
हम्म।
And I have just taken admission in a BSc physics chemistry mathematics.
Hmm.
And uh, like just after passing BSc, uh, like BSc third year and all, then uh, we were talking, like I was talking with my friend, uh, and uh, like he, he suggested me, if you want to do the like do course like MCA, Master in Computer Application, then uh, like अभी इस, इसका MCA का बहुत अच्छा स्कोप है, अगर तुम एफ सी एम सी ए कर लोगे तो सॉफ्टवेयर इंजीनियर बन जाओगे, अच्छा पैकेज पे नौकरी लग जाएगा।
hmm. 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 हम्म।
तो फिर मैं उससे प्रोसीजर पूछा कैसे एमसीए में एडमिशन होता है, कहाँ पे होता है, कैसे होता है।
हम्म।
और उस टाइम पे भी मेरे दिमाग में एक डाउट था कि बीएससी करने के बाद कि मैं सोचता था कि मतलब बीएससी की मार्कशीट आ जाएगी तब एमसीए में एडमिशन होगा, समझेगा नहीं समझे?
हम्म। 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 करेक्ट, करेक्ट, करेक्ट।
जैसे बीएससी की, और मेरा बीएससी है आगरा यूनिवर्सिटी से, जो कि मतलब थोड़ा उसका लेट प्रोसेस रहता है।
हम्म।
तो मार्कशीट मेरी बीएससी हुई जैसे कि जून जुलाई में एग्जाम हुए, मई जून में करीब, और मार्कशीट आई हमारा सितंबर अक्टूबर, अक्टूबर करीब मार्कशीट आई, फाइन।
हम्म। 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 हम्म।
तो फिर मैं सोच रहा इस ये साल तो बेकार हो गई, मेरी मार्कशीट नहीं आई है, है ना।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो फिर मतलब कैसे लिया जाए एडमिशन, क्या किया जाए। तो मैंने सोचा अब ये साल बेकार हो गई, एंट्रेंस एग्जाम के बारे में अपने फ्रेंड से पूछ ही लिया था एमसीए का, यूपीटी का एग्जाम होता है, तो उसकी बुक्स वगैरह घर पे खरीद लाए और अपना पढ़ना लिखना स्टार्ट किया, ठीक है, उसकी तैयारी।
हम्म। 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 हम्म।
तो फिर जब एडमिशन ले लिया हमने एमसीए में, अच्छी काफ़ी अच्छी रैंक आई मेरी, और मुझे मतलब जीएलआई यूनिवर्सिटी में एडमिशन मिला उस टाइम पे तो उसका नाम GLA Institute of Technology and Management था।
हम्म। हम्म।
तो वहाँ एडमिशन मिल गया मुझे विदाउट पेड सीट पे।
हम्म।
तो और कुछ स्कॉलरशिप भी मिली थी उस टाइम पे।
हम्म।
तो फिर जब एमसीए में एडमिशन ले लिया तब जाके मुझे पता लगा कि मैं ये मेरी एक साल जो ड्रॉप हो गई है 2005 टू 6 ये मैं कवर कर सकता था। मार्कशीट की ज़रूरत नहीं थी बीएससी की। है ना? तो मतलब इस इस, इस तरह के कॉम्प्लिकेटेड सिचुएशंस रहे मेरी लाइफ में मतलब बहुत ज़्यादा सेल्फ डिसीज़न लेने पड़े कोई मतलब उतना अच्छे से गाइड करने वाला नहीं था। Self motivated kinds of things you can say fine so फिर then after MCA also like I faced some problem in the beginning but starting से ही मेरा मतलब क्लास में पोजीशन ठीक ही था। और मतलब वो फ़र्स्ट और सेकंड रैंक नहीं कह सकते पर लेकिन ठीक था मतलब थर्ड फोर्थ पोजीशन पे मैं क्लास में था अपने एमसीए में।
हम्म।
तो, मतलब अच्छा ठीक ठाक था परफॉर्मेंस और मतलब एमसीए किया पूरा अच्छे पूरे लगन से और मुझे बहुत कुछ सीखने को मिला जीएलए यूनिवर्सिटी से और GLA Institute of Technology Management से उस टाइम पे। फिर एमसीए के फाइनल में आते ही लाइक मुझे पता लगा एमसीए फाइनल ईयर में कि कुछ गेट एग्ज़ाम टाइप का होता है। गेट का एग्ज़ाम होता है उसको देने से एमटेक में एडमिशन होता है। हाँ एक बात और यहाँ पे मेंशन करना चाहूँगा बीएससी के टाइम पे मुझे पता था कि एमटेक कुछ होता है क्योंकि आसपास एक दो लोगों ने एमटेक किया था आसपास IIT से तो मुझे लगता था मैंने IIT से एमटेक करने से कुछ अच्छा होता है मतलब वो अच्छा है वो यूएसए में है वो इस जगह पे है मतलब कुछ फॉरेन कंट्रीज़ में है तो मतलब मतलब ठीक ठाक है एमटेक करना। पर लेकिन उस टाइम पे भी मुझे बीएससी के बाद एमटेक का प्रोसीजर नहीं पता था और पीछे बीएससी के बाद एमटेक होता भी नहीं है India में। फाइन तो इस वजह से फिर एमसीए के थर्ड ईयर में जब मैं आया तो मैंने सोचा कि चलो इस बार एमटेक कर लिया जाए। हालाँकि मेरा प्लेसमेंट भी हुआ था एचसीएल में प्लेसमेंट हुआ था। और सैलरी ज़्यादा अच्छी नहीं थी लेकिन प्लेसमेंट हो गया था करीब तीन लाख के करीब पैकेज था।
हम्म।
तो मैंने एमसीए फाइनल ईयर में अपनी तैयारी की
हम्म।
गेट की अच्छे से। और एक्चुअली एमसीए सिक्स सेमेस्टर में क्या होता है कि इंडस्ट्री ट्रेनिंग होती है तो मतलब बाहर जाके ट्रेनिंग करनी पड़ती है। तो मैंने वहाँ उधर जाकर ट्रेनिंग भी की अपने मतलब जो स्पेयर टाइम था उसमें अपना अच्छे से गेट की तैयारी की। और गेट की तैयारी करने के टाइम पे मतलब एक एक दो फ्रेंड भी थे वो भी काफ़ी मोटिवेटेड थे नाम लेना चाहूँगा जैसे हरिओम था है ना? तो मैंने और हरिओम ने काफ़ी मिलकर डिस्कशन किया काफ़ी तैयारी की। और और भगवान की कृपा से मेरा बहुत अच्छा गेट स्कोर आया जो कि करीब 97 परसेंटाइल के करीब था। वो काफ़ी अच्छा है और ऑल ओवर India रैंक सिक्सटीन हंड्रेड थी।
हम्म।
तो this was good achievement for me. And आप बिलीव नहीं करोगे, जब मैं गेट का रिजल्ट देख रहा था साइबर कैफे पे बैठ के, है ना, उस टाइम पे मैं अपने गांव में था घर पे, तो साइबर कैफे गया था रिजल्ट देखने के लिए।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो आ, मतलब जैसा रैंक देखा मैंने, मैं कुर्सी से उछल पड़ा।
हम्म।
मैं मतलब आ, वो जो लाइक मुझे मतलब बिलीव नहीं हो रहा था कि मतलब इतना अच्छा स्कोर आ गया है।
हम्म।
और मैं सोच रहा था मैं चलो अब कोई अच्छा इंस्टीट्यूट मिल ही जाएगा एम टेक के लिए।
हम्म।
और साइबर कैफे वाला भी कह रहा था वो भाई क्या हो गया।
हम्म। हम्म।
<laughs> तो फिर मैंने उसको बताया, तो फिर फिर घर पे आए। तो इस तरह से मेरा एम टेक तक का जर्नी था। फिर एम टेक किया मैंने अपना एन आई टी Allahabad से।
हम्म। हम्म।
और एन आई टी Allahabad के बारे में भी मुझे बचपन से ही पता था, क्योंकि जब टेंथ ट्वेल्थ में मैथमेटिक्स के क्वेश्चन सॉल्व करते थे और फिजिक्स वगैरह करते थे तो उसके पीछे कुछ क्वेश्चन होते थे M N R E C करके, क्योंकि उसका पुराना नाम एम एन आर ई सी है।
हम्म।
तो, तो इस वजह से मुझे पता था उसका नाम।
हम्म।
तो मैं काफ़ी खुश था अपना एम टेक में एडमिशन लेने के लिए।
हम्म।
और 2009 to 11 I completed my M Tech in computer science department.
हम्म। hmm. हम्म।
तो ये सब हुआ। फिर इसके बाद काफ़ी टाइम हो गया था, तो मैंने सोचा अब भाई जॉब भी करनी चाहिए, काफ़ी पढ़ लिए, अब परिवार को भी थोड़ा सा उत्तरदायित्व निभाना चाहिए, परिवार का भी, राइट।
हम्म। करेक्ट। हम्म।
सो 2011 में मेरा एम टेक कंप्लीट हुआ।
हम्म।
Then after that I join one of the engineering college for as a lecturer. So I work there fine around one year.
hmm. hmm. Hmm.
और इसी तरह से मतलब और दो साल काम किया, तो मतलब तीन साल का पूरा कंप्लीट किया, फिर लगा के चलो अब PhD किया जाए, है ना, क्योंकि टीचिंग में हम लोगों को पता है कि विदाउट PhD आपका प्रमोशन नहीं होगा, आपका मतलब जो भी करियर ग्रोथ है वो नहीं होगा।
हम्म। हम्म।
तो फिर again I applied for different IITs and other places for PhD and fortunately I got IIT Dhanbad.
hmm. hmm. हम्म।
तो IIT Dhanbad में मेरा एडमिशन हुआ और फिर वहाँ पे किया काम अच्छे से। स्टार्टिंग से ही काफ़ी मोटिवेटेड था काम करने के लिए, तो मेरा मतलब अच्छे पब्लिकेशंस आए और रिसर्च एरिया भी अच्छा था, सुपरवाइजर भी ठीक थे, तो मतलब सब कुछ अच्छे से निपट गया।
हम्म। हम्म।
और फोर फोर ईयर्स में I completed my PhD from 2014 to 18।
hmm.
तो आपका जो क्वेश्चन था स्टार्टिंग में, I am sorry, आपका आंसर, मेरा जो आंसर है बहुत लंबा चला गया। क्वेश्चन था कि आप कैसे मोटिवेटेड रहे PhD के लिए और मतलब क्या आपने सोचा, क्यों सोचा।
करेक्ट।
तो ये सब है कि मुझे एक कोर्स करने के बाद आगे का कोर्स का नहीं पता था कि मुझे ये करना है। बीएससी करने के बाद मुझे नहीं पता था कि एमसीए करना है, बिल्कुल लास्ट फाइनल पता लगा। एमसीए करने के बाद मुझे ये नहीं पता था कि एमटेक करना है, बाद में पता लगा।
हम्म। हम्म।
एमटेक करने के बाद कुछ ज्यादा डिसाइडेड नहीं था कि PhD करना है या नहीं करना है। तीन साल जब काम किया डिफरेंट इंस्टीट्यूट्स में, इंजीनियरिंग इंस्टीट्यूट, तब जाके रियलाइज हुआ कि हाँ PhD होना चाहिए, तो मैं PhD किया।
हम्म।
तो ये मेरी PhD तक की जर्नी है।
हम्म।
और uh, मतलब by God grace like I got every time I got good job and uh, a high pay paying job and all. So, so this is all about.
Hmm.
<laughs>
So nice, it's inspiring journey. और ये आपको कब पता चला कि टीचिंग ही सबसे you know best hobby है आपकी? मतलब आपको कब लगता था कि मुझे लोगों को या सोसाइटी को जो है नॉलेज शेयर करना सबसे मतलब मेरे लिए बड़ा इंटरेस्टिंग जॉब है। आपको आप जैसे बताया आपने कि एमसीए टाइम पे आपका एचसीएल में सिलेक्शन हुआ है ना, लेकिन बाद में जब आपका गेट क्वालिफाइड हुआ तो आप NIT Allahabad of course one of the prestigious institute of India, अगर देखा जाए तो वन ऑफ the मतलब IIT से भी कंपेरेबल इंस्टीट्यूट है। और जब आप तो जैसे मतलब क्या आप पहले से एमसीए के बाद क्या डिसाइड कर लिए थे यार कि टीचिंग एक बड़ी अच्छी जॉब है, इस पे अपने को करियर आजमाना चाहिए? क्योंकि उस टाइम पे भी मुझे लगता है आपके टाइम पे भी एमटेक वही करते थे जो अपना प्रोफेशन टीचिंग लाइन में चूज करते थे, है ना। एक मतलब एक तरह का एक ट्रेंड था कि टीचर्स अगर बनना है तो एमटेक एमटेक करना है, अगर इंजीनियरिंग कॉलेज में या यूनिवर्सिटीज में प्रोफेसर बनना है तो एमटेक करना है। अब जब एमटेक हो जाता था तब कोटेक नेक्स्ट स्टेप PhD होती थी। तो क्या आप पहले से कॉन्शियस थे क्या कि टीचिंग प्रोफेसर या प्रोफेसर गिरी करना है या क्या कैसे, ये वाली चीजें बताइए आप हमें।
देखिए, बहुत ही इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है, इसके मैं आपको कई सारे रीजन बता सकता हूँ, एक नहीं कई सारे रीजन हैं मेरे टीचिंग फील्ड में आने के पीछे।
हम्म। हम्म। हम्म, हम्म।
देखिए, सबसे पहला रीजन है आ, मेरी मम्मी।
हम्म।
बचपन से ही जब मैं like third and fourth class में था और, और इवन सेकंड क्लास में था, तो मेरी मम्मी एग्जाम्पल देती सबसे बेस्ट नौकरी टीचर की है।
हम्म। हम्म। हम्म, हम्म।
वो देखती थी मतलब प्राइमरी में अपना जो टीचर हैं और मतलब जूनियर में जो टीचर हैं, और मम्मी अपने इंटर कॉलेज में डिग्री कॉलेज में पढ़ी हैं, तो वो टीचर्स, तो सबसे बेस्ट टीचिंग की नौकरी है, अपना नाइन टू फाइव जॉब करो।
हम्म। हम्म।
हालांकि मेरे लिए एप्लीकेबल नहीं है अभी इस टाइम पे, पर लेकिन वो जो कहती थी नाइन टू फाइव जॉब करो, अपना घर का भी टाइम, घर के साथ भी सब कुछ स्पेंड कर सकते हैं, और नॉलेज शेयर के मतलब अच्छे से पढ़ाते हैं तो मतलब बच्चों को बच्चों का फ्यूचर अच्छा बनाते हैं, ठीक है।
हम्म। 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 हम्म, हम्म।
और दूसरा रीजन ये था कि मेरे मामा जी भी टीचर थे, तो प्रिंसिपल थे, तो इस वजह से मतलब उनसे भी थोड़ा मोटिवेटेड थे।
हम्म।
तो दिमाग में एक वो थीम टाइप की होती है कि मतलब ये एक अच्छा प्रोफेशन है, इसमें जा सकते हैं।
हम्म। हम्म।
तो एक रीजन तो ये हो गया।
हम्म। हम्म।
दूसरा ये है कि मुझे मतलब नॉलेज डिस्ट्रीब्यूट करना अच्छा लगता है। मैं अपने अंदर कुछ भी नहीं रखता हूँ, जो मेरे अंदर है अगर कोई मेरे से पूछ रहा है, immediately I am ready to like help some other person.
हम्म। हम्म। हम्म।
तो वो भी एक वो है मतलब कि कोई भी स्टूडेंट कुछ पूछ रहा है, स्टूडेंट और इवन कोई भी पर्सन कुछ पूछ रहा है तो मैं मतलब हेल्प करने, तो वो एक टीचिंग का कैपेबिलिटी है, टीचिंग का क्वालिटी है।
हम्म।
तो दूसरा ये है कि आ, आ, मतलब लाइफ लॉन्ग लर्निंग प्रोसेस मुझे पढ़ना काफ़ी अच्छा लगता है ठीक है?
हम्म। हम्म।
लर्न न्यू न्यू टेक्नोलॉजी लर्न करना न्यू न्यू चीज़ों के बारे में एक्सपेंड करना। तो मतलब अगर हम टीचर हैं तो नई नई चीज़ें सीखने को मिलेंगी नए नए बच्चों के साथ में रहेंगे तो मतलब उनसे भी मोटिवेट होते रहेंगे।
हम्म। हम्म।
तो ये सारे रीजन हैं मुझे मतलब टीचिंग प्रोफेशन में आने के लिए इन सब रीजनों ने मतलब प्रेरित किया।
हम्म। अच्छा अच्छा तो जैसे आपने बीएससी फिजिक्स केमिस्ट्री मैथमेटिक्स से किया तो ऑफकोर्स हाई स्कूल्स के बाद भी जो जनरल कोर्सेज के बाद भी जब एक स्पेसिफाइड कोर्स चूज करना होता है ट्वेल्थ इलेवेंथ ट्वेल्थ के लिए उस टाइम पे मैथमेटिक्स चूज किए होंगे आप है ना?
Yes.
तो मुझे टेंथ क्लास के पहले वाले आपके सबसे फेवरेट टीचर के बारे में जानना है कि जिन्होंने इंस्पायर किया कि मैथमेटिक्स जो है एक ऐसी सब्जेक्ट है जिससे मतलब कोई भी मुकाम हासिल किया जा सकता है। Ultimately the Indian education system में मैथ टीचर को सबसे बेस्ट टीचर माना जाता है। तो मतलब हाँ तो हाँ तो वो मुझे किसी को बताइए जो कि उस इंस्पायरिंग रोल में टिल टेंथ क्लास जिन्होंने आपको सबसे ज़्यादा मोटिवेट किया हो कि आपको जो है फिजिक्स केमिस्ट्री मैथ वाले स्ट्रीम में ही जाना है और this should be your you know career for your future job.
बिल्कुल सही बात है। I agree I agree with you या या सो ये आपने बहुत अच्छा ही क्वेश्चन पूछा है। मैं और मैं लाइक आपको बहुत धन्यवाद देना चाहता हूँ इस क्वेश्चन के लिए क्योंकि एक टीचर हैं टीचर्स कई सारे हैं जिनका मैं बहुत रेस्पेक्ट करता हूँ पर एक मेरे बहुत ही मतलब फेवरेट टीचर हैं और उनसे मैं बहुत इंस्पायर हुआ हूँ बचपन से ही।
हम्म। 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 हम्म।
जैसा कि मैंने आपको बताया था आगरा में हम पापा जी के साथ में रहे थे तो वहाँ पे क्लास टू में था उस टाइम पे मैं।
हम्म।
तो क्लास टू से क्लास सिक्स तक उन टीचर ने मुझे पढ़ाया उनका नाम कप्तान है है ना?
हम्म। हम्म। हम्म।
कप्तान सिंह उनका नाम है तो उन्होंने मतलब ऑलमोस्ट सारे सब्जेक्ट उन मेरे को पढ़ाए हैं। जैसे क्लास टू से फोर फाइव तक तो मतलब ऑल सब्जेक्ट कॉमन होते हैं साइंस पढ़ा दिया इंग्लिश पढ़ा दिया और मैथमेटिक्स पढ़ा दिया।
हम्म। हम्म।
तो उन्होंने इस तरह की मुझे ट्रेनिंग दी फाइन कि मैं मतलब बड़े से बड़े कैलकुलेशन भी बहुत इजी से मैं कर सकता था क्लास टू और क्लास थ्री में।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो मतलब उन्होंने बहुत अच्छा मेरे को सिखाया और मैं उनको ज़िंदगी भर याद रखूँगा है ना?
हम्म। हम्म।
तो क्लास सिक्स तक मैं उनसे पढ़ा और मतलब बहुत कुछ सीखने को मिला।
हम्म।
तो he inspiring teacher for me और उन उनसे ही मेरे को मैथमेटिक्स में मतलब uh, और, और उन्हीं की वजह से आज मेरा मैथमेटिक्स फेवरेट सब्जेक्ट है।
हम्म।
Of course I I did my MCA I did my M Tech in computer science I did my PhD in computer science but still mathematics is my favourite subject till now.
hmm. हम्म।
तो ये है। पर लेकिन मैथमेटिक्स में थोड़ा करियर का ज़्यादा स्कोप नहीं है इसलिए मैं उधर की तरफ़ मतलब नहीं बढ़ा।
हम्म।
ये है।
तो अ, आप जब इलेवन ट्वेल्थ में डिसाइड किया कि अब मुझे मैथ्स लेना है, है ना?
हम्म।
तो इलेवन ट्वेल्थ वाली जर्नी बताइए, कैसे आप मैनेज कर रहे थे फिजिक्स केमिस्ट्री और मैथ तीनों कोर्स की? मतलब एक तरह से समुद्र है, आपको तीन समुद्र एक साथ दे दिया जाता है। <laughs> भले आप टेंथ तक बहुत पतली पतली किताबें पढ़ते हैं, इसके बाद अचानक से मोटी मोटी बुकें पढ़ना स्टार्ट हो जाती है, और वही जो है दो साल जो है जिंदगी का सबसे बड़ा डिसाइडिंग फैक्टर होता है कि ट्वेल्थ के बाद कहाँ जाओगे, हैं? तो उसको हाँ।
देखिए हाँ तो बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है। और मैं बताता हूँ कि टेंथ के बाद क्या होता है कि जो जो नॉर्मल इंटर कॉलेज होते हैं उनमें क्या होता है कि दो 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 ब्रांच जो मेन ब्रांच है दो होती हैं। एक बायोलॉजी साइड एक होती है मैथमेटिक्स साइड ठीक है?
करेक्ट करेक्ट।
तो ज़्यादातर कॉलेजों में सारी कॉलेज की बात नहीं कर रहा हूँ पर मेरे कॉलेज में ऐसा था।
हम्म।
बायोलॉजी वाली फैकल्टी आती है टीचर टीचर आता है वो कहता है नो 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 बायोलॉजी लेना टेंथ के बाद डॉक्टर बनना।
<laughs> हम्म।
और जो मैथमेटिक्स वाले टीचर आते हैं वो कहते हैं नहीं नहीं मैथ लेना मैथ में आना।
हम्म। हम्म।
उनका मोटिव क्या होता है ज़्यादा बच्चे मेरी तरफ़ आए ज़्यादा ट्यूशन मिले। उनका मोटिव ये होता है।
हम्म।
<laughs> तो मैं जैसे ही टेंथ के बाद गया तो वही सेम प्रोसेस स्टार्ट हुआ सबके साथ, सब अपनी अपनी तरफ़ दोनों टीचर खींचने पे लगे हुए थे।
हम्म।
मैंने साफ़ कह दिया, मुझे मैथमेटिक्स ही लेना है, ना आपकी सुनना, ना उनकी सुनना, मुझे तो बोला मैथ ही लेना है।
हम्म। हम्म।
तो फिर उन्होंने मेरे से कुछ नहीं कहा, अपना मैथमेटिक्स लिया।
हम्म।
अब बात आती है सब्जेक्ट्स की तो of course like physics chemistry mathematics है, उसमें थोड़ा सा सिलेबस ज़्यादा है टेंथ टेंथ इलेवेंथ ट्वेल्थ का।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो दो आपकी बुक्स फिजिक्स की हैं, दो केमिस्ट्री की हैं, ठीक है ना?
हम्म। हम्म।
और मैथ्स की सिक्स बुक्स हैं इंटर में।
हम्म।
तो लाइक वो बहुत थोड़ा सा ज़्यादा सिलेबस हो जाता है।
हम्म।
उसके बाद आपको हिंदी और इंग्लिश भी पढ़ना पड़ता है, ठीक है?
हम्म।
तो हिंदी इंग्लिश के लिए तो बहुत कम ही टाइम मिल पाता है है ना?
हम्म।
तो अपना इसी में लगे रहते हैं। पर आप अगर मेरा बिलीव करेंगे तो मैं इलेवेंथ में और ट्वेल्थ में करीब चार से पाँच बार सारी बुक को पढ़ चुका था। और even even I try to solve this back side questions जो आपके पीछे जो आपके बताए थे एम एन आर ई सी के IIT के क्वेश्चन थे तो कुछ हद तक मैंने वो भी सॉल्व कर लिए थे।
अच्छा।
मुझे मतलब एक तरह का जुनून था इलेवेंथ ट्वेल्थ में कुछ करने का, कुछ नहीं करने का।
हम्म।
अपना अपने आप में मस्त रहता था, किसी से ज़्यादा बात नहीं करता था। और एक एक एग्ज़ाम्पल देता हूँ कि उस टाइम पर रामायण काफ़ी फ़ेमस था, रामायण सीरियल जो जब मैं टू थाउज़ेंड वन और टू टू थाउज़ेंड टू में ट्वेल्व इंटर किया था तो उस टाइम पर रामायण सीरियल काफ़ी फ़ेमस था।
हम्म। हम्म। बहुत बहुत। हम्म। करेक्ट।
शाम को आता था करीब साढ़े सात बजे या आठ बजे करीब।
हम्म। हम्म।
तो लोग आप आप देखते थे। मैंने रामायण सीरियल मतलब नहीं देखता था, ज़्यादातर नहीं देखता था। तो पड़ोस में जो आंटी जी वगैरह थी या फिर जो पड़ोस के भाई भैया थे बड़े बड़े वो कहते थे संदीप कैसा लड़का है, हर समय अपना लगा रहता है किताबों में ही, न रामायण देखता है, इसी तो कम से कम देख लिया कर आधा घंटे और एक घंटे तो मतलब आराम कर ही सकते हैं मतलब।
हम्म हम्म। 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 हम्म हम्म। हम्म।
और तो मतलब ये सारी चीजें हैं, मैं अपना पूरा स्टडी की तरफ मोटिवेटेड था इन सब चीज़ों को लेके।
हम्म।
और एक बात मुझे नहीं बोलनी चाहिए क्योंकि ये इंटरव्यू मेरे फ्रेंड्स भी देखेंगे, पर लेकिन ये है कि उस टाइम पे जो हम रहते थे पूरे सर्किल में, तो वहाँ पे पुलिस स्टेशन था, वहाँ बीटीसी थी और ब्लॉक था और टीचर्स कॉलोनी थी।
हम्म। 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 हम्म।
तो मतलब सब मिला के उस टाइम पे इलेवन ट्वेल्थ में करीब बारह से तेरह बच्चे थे ट्वेल्थ में उस टाइम पे, फाइन।
हम्म। हम्म।
और और उस क्या हुआ कि जब ट्वेल्थ का रिजल्ट आया, फाइन, तो जितने बारह से तेरह बच्चे थे उसमें से केवल दो ही बच्चे पास थे और सारे के सारे फेल थे, फाइन।
हम्म।
और मैं जो पास था वो फर्स्ट फर्स्ट डिग्री था मेरा, फर्स्ट क्लास था, ट्वेल्थ में फर्स्ट क्लास आया था।
हम्म हम्म। हम्म।
तो वहां से मेरा motivation study motivation level start हुआ। रियल मोटिवेशन पॉइंट मेरा वो था कि मतलब कितने सारे लोग फेल हुए और मैं पास हुआ, वो भी फर्स्ट क्लास।
हम्म। हम्म।
तो इस वजह से मतलब वहीं से अपना मोटिवेट होते होते अपना self self सेल्फ कॉन्फिडेंस स्टार्ट हुआ।
हम्म। तो सेल्फ सेल्फ बिलीव स्टार्ट हुआ, सेल्फ कॉन्फिडेंस कहा जाए तो।
तो यही सब चीजें थी, अपने आप को मतलब मोटिवेट करते रहे और यही ऐसा अपना चल रहा है बस लाइफ।
हम्म। हम्म।
<laughs>
नहीं तो मतलब अ, ये काफी अ, सबसे इंस्पायरिंग जर्नी और सेल्फ कॉन्फिडेंस तभी बूस्ट होता है जब जब जो है कोई गाइड करने वाला ना हो, आ, खुद ही को रास्ता तय करना हो कि अ, मतलब अ, बस अपन अनजान रास्तों में चल रहे हैं, देखेंगे जहाँ जहाँ डेस्टिनी होगी वहां बैठ जाएंगे अपन।
और दूसरी बात ये है कि अभी जो टेंथ ट्वेल्थ में बच्चे अभी कर रहे हैं, अभी आसानी से मतलब पास होते जा रहे हैं और आसानी से अच्छा फर्स्ट क्लास तो मतलब नॉर्मल है, पर हमारे टाइम पे फर्स्ट क्लास नॉर्मल नहीं था।
हम्म। बहुत बहुत डिफिकल्ट था, बहुत।
फर्स्ट क्लास आया है तो मतलब कुछ अच्छा अचीवमेंट है।
हम्म हम्म करेक्ट करेक्ट। और उसमें बहुत लेंथी सिलेबस होता था, रिसोर्सेज उतने ज्यादा नहीं होते थे, यहाँ तक कि इलेक्ट्रिसिटी की प्रॉब्लम्स, इसके बाद जो है अच्छे टीचर्स फाइंड करना, कभी कभी तो अ, मतलब रेगुलर क्लासेस भी नहीं चलती होती थी, तो बहुत सारी चीजें तो खुद ही को पढ़ना होता था काफी, you know.
हम्म। हम्म।
तो अ, जब आप कॉलेज में आए तो कॉलेज में जब फिजिक्स केमिस्ट्री मैथ आपने लिया, तो जैसे फिजिक्स केमिस्ट्री मैथ के बाद ज़्यादातर जो है या तो एमएससी जो है फिजिक्स में करते हैं या एमएससी केमिस्ट्री में करते हैं, या ज़्यादातर फिजिक्स या मैथ साइड में जाते हैं जो पीसीएम से अगर फिजिक्स जो किए हैं। तो उस टाइम पे जो Computer Science की जो जर्नी है, क्या आपको उसमें पता चल गया था क्या कि Computer Science का जो स्कोप है काफ़ी वाइड एरिया में होने वाला है? और तभी भी मुझे लगता है कि फिजिक्स और मैथ के टीचर्स और जो है अच्छे वैल्यूड माने जाते थे और उसमें भी काफी स्कोप रहता था। हम्म तो कैसे आपने मतलब किन लोगों ने आपको गाइड किया कि जो है नहीं ये एमसीए जो है एक आपके लिए जो है अच्छ, अच्छा ऑप्शन हो सकता है rather than you know finding out the MSc in physics और मैथमेटिक्स।
देखिए उसके पीछे भी एक मेरा फ्रेंड था। मैं जैसे बताया था बीएससी फाइनल ईयर पे अपना फ्रेंड से बात हो रही थी तो मतलब वो बताया कि एमसी का अच्छा है। फिर मैं इधर उधर भी थोड़ा बहुत पता किया न्यूज़पेपर में पढ़ा और इधर उधर देखा।
हम्म।
तो जब अगर हम बात करते हैं 2000 और 2001 की, उस टाइम पे एमसी का बहुत वैल्यू था।
हम्म। हम्म।
और इवन 1999 और मतलब उस टाइम की बात करते हैं तो एमसी की बहुत ज़्यादा वैल्यू थी।
हम्म। हम्म।
मतलब इवन मतलब वो आईएएस आईपीएस जो सिविल सर्वेंट होते हैं उनके इक्विवेलेंट भी थे मतलब इन टर्म्स ऑफ़ अर्निंग और समथिंग लाइक नॉलेज के जॉब अपॉर्चुनिटी के इन टर्म्स में।
जॉब अपॉर्चुनिटी हम्म। हम्म। हम्म।
तो और मतलब बीएससी फाइनल ईयर में मेरा एक कंप्यूटर का सब्जेक्ट भी था तो वो मुझे काफ़ी अच्छा लगा सब्जेक्ट जो जो पर्टिकुलर सब्जेक्ट था।
वाह अच्छा।
तो मैंने सोचा कि इस फ़ील्ड में भी जा सकते हैं, ये अच्छा है।
हम्म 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 हम्म।
और मैंने कुछ केसेस देखे थे, जैसे कुछ लोग एमएससी मैथमेटिक्स करके एमएससी फिजिक्स करके, उनका कुछ ज़्यादा अच्छा नहीं था करियर। काफ़ी अच्छे थे, होशियार थे, इंटेलिजेंट थे, पर लेकिन उनका जॉब कुछ उस लेवल का नहीं था।
हम्म।
या तो ट्यूशन पढ़ा रहे हैं, या फिर मतलब कुछ वैसे ही मतलब डिग्री कॉलेज में प्राइवेट पे लगे हुए हैं।
हम्म। हम्म।
तो उस वजह से इस पे मतलब उधर थोड़ा सा नेगेटिव साइड मिल गया मुझे मैथमेटिक्स और उसका, और इधर पॉजिटिव साइड मिल गया।
हम्म। हम्म।
तो इस वजह से मैं सोचा कि मैं चलो ठीक है, कंप्यूटर साइंस ठीक रहेगा, इधर अपना एंटर हो लेते हैं, फिर देखते हैं बाद में क्या होता है।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो यही रीजन थे सब कुछ।
हम्म। ओके तो जैसे बीएससी जो है आपने ज्यादातर कंप्यूटर साइंस के कोर्सेज नहीं पढ़े मतलब एक ही कोर्स रहा होगा I mean.
हाँ एक ही था, एक ही था फाइनल ईयर में।
तो जब आप मास्टर एमसीए करने गए तो बिगिनिंग में आपको क्या डिफिकल्टीज फेस हुई और कि कौन कौन से एरियाज पे ज्यादा आपने फोकस रखा? और जैसे अल्टीमेटली कंप्यूटर साइंस का मतलब ये है कि अगर अगर आप बेस्ट प्रोग्रामर है तो मतलब आपकी कंप्यूटर साइंस की डिग्री सक्सेसफुल है। अगर आप प्रोग्रामिंग अच्छे से नहीं कर पा रहे हैं तो ज्यादातर यही माना जाता है। तो आप जो है कैसे आपने आपको डेवलप किए उस उस एरिया में, और आपकी पहली प्रोग्रामिंग लैंग्वेज कौन सी थी जिसको आपने सबसे ज्यादा अच्छे से सीखा?
देखिए जब एमसीए स्टार्टिंग में जाते हैं फर्स्ट सेमेस्टर में, तो उसमें डिफरेंट डिफरेंट डिसिप्लिन से स्टूडेंट्स आते हैं। फाइन, बीसीए करके आते हैं, कुछ कुछ बीएससी करके आते हैं, और इवन सम कॉलेज, कुछ कॉलेज में they are allowing BA also for doing MCA.
हम्म, करेक्ट। हम्म।
तो उन्होंने सिलेबस इस टाइप से डिसाइड किया है और इस टाइप से डिजाइन किया है एमसीए का, स्पेशली फॉर फर्स्ट सेमेस्टर, कि उसमें किसी भी बैकग्राउंड से स्टूडेंट आए तो वो कम से कम एक सेमेस्टर एडजस्ट कर ले अपने आप।
हम्म।
वाह।
तो मेरे केस में क्या हुआ, जैसे आप मैंने आपको बताया कि मेरा mathematics is one of the favourite subject.
हम्म।
तो एमसीए फर्स्ट ईयर में, फर्स्ट सॉरी फर्स्ट सेमेस्टर में करीब दो या तीन सब्जेक्ट ऐसे हैं जो मैथमेटिक्स बेस्ड है।
हम्म।
फाइन, जैसे आप कंप्यूटर ऑर्गेनाइजेशन बात करेंगे, ठीक है, उसमें भी मैथमेटिक्स यूज होता है, ठीक है।
हम्म। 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 हम्म।
एंड थ्योरी ऑफ कंप्यूटेशन बात करेंगे, mathematical foundation of computer science, उसमें भी मैथमेटिक्स यूज होता है।
hmm. हम्म।
फाइन।
हम्म।
अगर आप अकाउंटिंग की बात करेंगे, वन सब्जेक्ट अकाउंटिंग जो कोई थोड़ा फाइनेंस से रिलेटेड है, उसमें भी मैथमेटिक्स होता है।
हम्म।
तो ये सब्जेक्ट मुझे मिल गए, तो इस बेसिस पे मेरा मतलब अच्छा कमांड था फर्स्ट सेमेस्टर में।
हम्म। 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 हम्म।
और अगर आप प्रोग्रामिंग की बात करते हैं तो मैंने सी प्रोग्रामिंग लैंग्वेज से अपना स्टार्ट किया था। फर्स्ट सेमेस्टर में सी प्रोग्रामिंग लैंग्वेज थी।
हम्म।
स्टार्टिंग में उतना नहीं था, मतलब उतनी कमांड नहीं थी क्योंकि जस्ट प्रोग्रामिंग लैंग्वेज हमने स्टार्ट की थी।
हम्म।
सब कुछ दिन तो मतलब ये समझने में लग गए करीब डेढ़ से दो महीने कि ये हो क्या रहा है, मतलब प्रोग्राम में हो क्या रहा है, मतलब क्या चल रहा है, यही समझ, ये क्यों प्रिंट कर रहा है, ये ये स्टेटमेंट से ये क्या हो रहा है।
हम्म। हम्म।
तो फिर जैसे जैसे धीरे धीरे समझ में आने लगी तो फिर धीरे धीरे डेवलप हुए।
हम्म। हम्म।
या I agree with you, in first semester I was not too much good in programming due to my background and all.
hmm. Hmm, correct.
तो फिर धीरे धीरे अपना सीखा और आज आज कह सकते हैं कि थोड़ा प्रोग्रामिंग स्किल अच्छी है।
हम्म।
तो अपना वही कंटिन्यूअस प्रोसेस की वजह से।
हम्म। तो सबसे पहली प्रोग्रामिंग लैंग्वेज आपने कौन सी सीखी थी?
सी प्रोग्रामिंग
सी प्रोग्रामिंग। इसके बाद सी प्लस प्लस भी एक्सटेंड किया कि डायरेक्ट जावा पे आया?
या या सी प्लस प्लस, इसके बाद जावा थी।
है ना? तो अल्टीमेटली फिर जावा था। ये काफी अच्छा, ये खासकर इंडियन एजुकेशन सिस्टम एक बड़ा अच्छा स्ट्रक्चर है कि सी, सी प्लस प्लस पे कोर जावा, फिर एडवांस जावा, इस तरह से मतलब हर सेमेस्टर बाय सेमेस्टर जो है जो एक्सपांशन होता है नॉलेज का, ये काफी वेल सिस्टमेटिक है और इससे काफी सीखने को मिलता है।
हम्म हम्म यस।
हम्म। अच्छा, तो जब एमसीए आपने कंप्लीट किया तो एमटेक और एमसीए दोनों में क्या डिफरेंस है? जैसे अब देखा जाए तो अभी आप ग्लोबल यूनिवर्सिटीज में काम कर रहे हैं, यूके में हैं, और जो है वहाँ पे मुझे लगता है कि एमसीए और एमएस और एमएससी सब इक्विवेलेंट माना जाता है, लेकिन इंडियन इंडियन सिस्टम में एमसीए और एमटेक को मतलब बड़ा you know discriminative वे से देखा जाता है कि हाँ, तो दोनों में क्या डिफरेंस आपने पाया? दोनों मास्टर डिग्री हैं, अगर आप India के बाहर देखोगे तो दोनों इक्विवेलेंट है, एमसीए वही काम करेगा जो एमटेक काम करेगा, हाँ, लेकिन India में आपने क्या डिफरेंटली सीखा दोनों एमसीए और एमटेक में?
देखिए एमसीए में वैसे ओवरऑल कहेंगे तो, तो दोनों ही मास्टर डिग्री हैं, कोई ज़्यादा बड़ा डिफरेंस नहीं है, पर लेकिन एमटेक करने का मेरा एक ड्रीम था और मतलब सोच रखा था ऐसे अपने ग्रेजुएशन टाइम से ही, तो एक वो रीजन था एमटेक अच्छे कॉलेज से करना है, मतलब टॉप जो कॉलेज है India के, तो एक ये रीजन था मेरा बाहर जाने के लिए, मतलब दूसरे कॉलेज में एमटेक करने के लिए।
हाँ। हाँ। हम्म। हम्म। हम्म।
और अगर एमटेक की बात करेंगे in comparison to MCA, then in MTech we learned some advanced subjects like uh, MCA में था कंप्यूटर नेटवर्क, फाइन, एमटेक में आपका एडवांस कंप्यूटर नेटवर्क हो गया, तो उसमें थोड़ा एडवांस लेवल पे सीख रहे हैं।
hmm. हम्म। हम्म।
तो अगर आपको इन डेप्थ नॉलेज लेनी है और पर्टिकुलर लाइक रिसर्च करनी है पर्टिकुलर टॉपिक पे, fine, then you can go, you can start with the MTech.
हम्म। हम्म। hmm. hmm.
और MCA just like, like we are doing normal courses, uh, like BTech, uh, uh, so like we are doing courses in BTech, uh, same just we do course in MCA, but like mm.
हम्म।
MCA syllabus is little more complicated, or, or we can say little lengthy than uh, a BTech. Yeah.
Hmm. Correct.
So th- so th- these are the points, uh, like, and these are the difference between MCA and MTech. Means in MTech we go in more depth as compared to the MCA.
hmm.
And I, I would suggest if you want to do the MTech, then you should do it from a good university, top university only. Then it, it will be beneficial for you.
hmm. अच्छा, लेकिन डॉक्टर संदीप मुझे जानकारी चाहिए स्पेशली चूँकि हमारा पूरा इंटरव्यू जो है हिंदी में ही है, बड़ा कंफ्यूजन है बहुत सारे जो है जो स्टूडेंट्स जो हमारे जैसे लोकल जोन से बिलोंग करते हैं उनको सही रूप से गाइड गाइडेंस नहीं मिल पाता। हम लोग थोड़ा सा एक्सेप्शन है, एक्सेप्शन इन द सेंस कि चलो हम रैंडमली जो है अलग अलग कैरियर्स पाथ सेलेक्ट करते गए और आज यहाँ तक पहुँचे, लेकिन उनमें से सक्सेस रेट बहुत कम होता है, है ना। तो ये जो बीएससी है, फिर एमसीए है, फिर एमटेक है, और वही जो बीटेक किया हुआ बंदा, तो जैसे बीएससी प्लस एमसीए सिक्स इयर्स का होता है और बीटेक प्लस एमटेक वो भी सिक्स इयर्स का होता है, तो दोनों को इक्विवेलेंट क्यों नहीं क्या, नो क्यों नहीं माना जाता? पहले ये क्वेश्चन। दूसरा जो है ये गुड यूनिवर्सिटी और बैड यूनिवर्सिटी का कॉन्सेप्ट कैसे, मतलब ये top rank university, low rank university, mid rank university, एक मतलब एक टैलेंटेड स्टूडेंट्स कहीं भी रहे, जैसे आपने बीएससी जो है हाथरस कॉलेज से किया, चाहे आप बीएससी दिल्ली यूनिवर्सिटी से करें और चाहे आप हाथरस से करें, है ना, टैलेंट तो टैलेंट होता है, दिमाग में जो है वो पूरे डेडिकेशन पे होता है। इसको, इस चीज को कैसे आप मतलब कन्वे करेंगे कि उन इंडियन एजुकेशन सिस्टम इस पे कैसे काम करे?
देखिए, आपने बहुत ही अहम मुद्दा उठाया है। हम लोगों को ज़्यादा बात तो नहीं करनी चाहिए इस मामले में, पर लेकिन कुछ पॉइंट्स हैं। जैसे आपने बताया टॉप रैंक यूनिवर्सिटी, ठीक है।
हम्म।
एक तो टॉप रैंक जो यूनिवर्सिटी होती हैं, ऑफ कोर्स उसमें फैकल्टीज काफ़ी अच्छे होंगे, अच्छे लेवल के होंगे, तो वो आपको उस लेवल की नॉलेज देंगे, फाइन।
हम्म। हम्म। हम्म।
उनको इन डेप्थ नॉलेज होगी तो वो आपको उस टाइप के पॉइंट्स की आपके डाउट क्लियर करेंगे, उस टाइप की मतलब जो भी आपके कंफ्यूजन और जो भी होंगे वो क्लैरिफाई करेंगे।
हम्म। हम्म। हम्म।
दूसरा रीजन ये है, अगर आप you are in a very good university, fine, then जो आपका सराउंडिंग एनवायरनमेंट है, जो आपका फ्रेंड सर्किल है, ऑफ कोर्स वो भी काफी अच्छा होगा।
हम्म। हम्म। हम्म।
फाइन, तो उनसे भी आपको बहुत कुछ सीखने को मिलेगा, नई नई चीजें सीखने को मिलेगा।
हम्म।
तो इसलिए मतलब लोग प्रेफर करते हैं टॉप रैंक यूनिवर्सिटीज को।
हम्म।
हाँ, वो माइंड सब में सेम है, ठीक है, पर लेकिन ये चीज भी बहुत मायने रखती हैं, जो एनवायरनमेंट होता है, सराउंडिंग एनवायरनमेंट होता है, जो गाइडेंस दे रहा है, जो सुपरवाइजर है हमारा, वो बहुत मायने रखता है, वो बहुत मैटर करता है आगे ग्रोथ करने के लिए, फ्यूचर ग्रोथ करने के लिए।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो ये सारी चीजें हैं।
हम्म।
और उस पॉइंट पे मैं बोलना नहीं चाह रहा हूँ, जैसे बीएससी, एमसीए, एमटेक आपने बोला और बीटेक एमटेक बोला, वो बहुत ही बड़ा डिस्क्रिमिनेटिव पॉइंट है India में, और बहुत सारे लोग उस पर मतलब अपना अलग अलग बयान देते हैं और बहुत सारा स्ट्राइक भी हुआ है उस उस पॉइंट को लेके।
हम्म।
तो पता नहीं आगे फ्यूचर में क्या होगा, पर इंडियन गवर्नमेंट को उस बारे में सोचना चाहिए बस।
हम्म। हम्म। तो एमटेक आपका एनआईटी Allahabad से हुआ और of course no no doubt NIT Allahabad मेरे लिए भी बहुत ही जो है एक प्रेस्टिजियस इंस्टीट्यूट है, कई लोगों के लिए ड्रीम्स कॉलेज है। तो एनआईटी Allahabad के बाद आपने जो जॉब किया है ना, तो क्या एमटेक के बाद आप प्री डिसाइडेड थे क्या कि मुझे PhD भी हर हाल में करना है, या जॉब जब किए उसके बाद जो है आपके दिमाग में इस तरह की चीजें आई, कैसे मतलब ये PhD ट्रांजिशन कैसे हुआ है आपका?
देखिए, जो मैं एमटेक तक काफ़ी पढ़ाई कर चुका था, मतलब काफ़ी ईयर्स मैंने स्पेंड कर दिए थे अपनी पढ़ाई में ही, और मुझे अपने मतलब मम्मी पापा के लिए भी, अपने मदर फादर पेरेंट्स के लिए भी कुछ करना था, घर के लिए कुछ करना था, घर की भी जिम्मेदारियां थी।
करेक्ट। हम्म।
तो उस चीज़ को लेके मुझे लगा कि जॉब ही करना चाहिए अभी, PhD के लिए थोड़ा वेट करते हैं या फिर बाद में कभी करेंगे या नहीं करेंगे, टीचिंग के लिए ही मतलब ठीक है अभी करते हैं।
हम्म।
तो मेरा काफ़ी अच्छा ठीक ठाक जॉब लगा था एमटेक करने के बाद, तो मतलब फैमिली को भी मतलब मैं देख सकता था, फैमिली को भी पैसे वगैरह दे दे सकता था, है ना।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो वो सब चीज़ें थी। और फिर जब का दो या तीन साल निकल गए टीचिंग करते करते, तो फिर लगा कि नहीं नहीं भाई, अब PhD होगा तभी ग्रोथ होगा, क्योंकि अंदर से एक तरह का आग तो था ही, जो मतलब मोटिवेशनल जो होता है, है ना, तो कि नहीं ग्रोथ तो तभी होगा जब मान लो PhD होगा, PhD नहीं होगा तो फिर मतलब बहुत सारा प्रॉब्लम आ जाएगी।
हम्म। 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 हम्म।
और और इवन अब तो India में वही सिस्टम है, पहले तो एमटेक वाले टीचिंग कर सकते थे, है ना, अभी तो मिनिमम एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया is PhD, है ना।
करेक्ट। PhD हो गई। हम्म। हम्म।
उस उस चीज को देखते हुए चलो PhD करना चाहिए, अपने ट्राई किया, हो गया अच्छे से, तो बस।
हम्म। हम्म। तो PhD का जो जैसे आ, अब PhD पे थोड़ा सा अपन डिस्कस करेंगे। PhD अभी भी बहुत सारे स्टूडेंट्स के लिए इतना बड़ा डाउट है, इतना बड़ा डाउट है कि वो डाउट के बारे में सही टाइम पे क्लैरिफिकेशन ना करने की वजह से या तो PhD कर नहीं पा रहे हैं या तो फिर वो अपने ड्रीम्स के साथ खिलवाड़ कर रहे हैं। बहुत सारी चीजें हैं और कई केसेस हैं जो कई जो बड़े बड़े इंडस्ट्रीज में काम कर रहे हैं उनका भी एक प्रोफेशन होता है कि I should be professor या knowledge sharing kind of person in top university. तो PhD के बारे में सोचने से पहले क्या-क्या तैयारियाँ करनी चाहिए किसी भी नए कैंडिडेट्स को, और किस तरह से उसको मतलब ऑब्जर्वेशन करना चाहिए कि नहीं PhD would be the right direction for him, और इस, इस बारे में उस हाइपोथेसिस को कैसे अपन अवॉइड करेंगे, उसका क्या आपको एडवाइस रहेगा कि किसी भी PhD ज्वाइन करने से पहले या PhD अगर कोई सर्च कर रहा है नई अपॉर्चुनिटीज के लिए PhD कैंडिडेट्स, उसको क्या-क्या चीजों पे सबसे पहले ऑब्जर्वेशन रखना चाहिए और क्या प्रिपरेशन करनी चाहिए?
देखिए, आपको मास्टर्स करने के टाइम पे ही either you are doing M Tech और whatever master degree are doing, उस टाइम पे ही आपको एक पर्टिकुलर एरिया पे फोकस कर लेना चाहिए।
हम्म। हम्म।
आपको पहचान लेना चाहिए किस एरिया में मैं अच्छा हूँ।
हम्म।
अगर आपको PhD करना है, आपको डॉक्टरल डिग्री लेनी है तो तो जैसे कि मेरा है इमेज प्रोसेसिंग, फाइन।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो जैसे इमेज प्रोसेसिंग के बारे में आपको नॉलेज होनी चाहिए कि हाँ मैं अच्छा हूँ इमेज प्रोसेसिंग में और मैं ये कोडिंग कर सकता हूँ, मैं ये, ये पेपर इम्प्लीमेंट कर सकता हूँ, ये चीज़ें मतलब सो थोड़ा बहुत नॉलेज होना चाहिए।
हम्म।
और मतलब आप, आप अपने अंदर से पूछिए मतलब कि किस फील्ड में मेरे को ज़्यादा रुचि है, फाइन।
हम्म।
तो फिर उसी फील्ड को लेके टारगेट करना चाहिए आपको PhD में, क्योंकि PhD में आपको करना पड़ता है रिसर्च, उसी फील्ड में अंदर तक जाना पड़ता है एक पर्टिकुलर टॉपिक पे, फाइन।
हम्म। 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 हम्म।
तो अगर आपको उसमें बेसिक नॉलेज ही क्लियर नहीं है तो आप कैसे कर पाएंगे वो चीजें, फाइन।
हम्म। हम्म। नहीं, तो सबसे बड़ा जो क्वेश्चन आता है, let's say अब, अब कोई जो है जैसे I take example कि कोई इमेज प्रोसेसिंग में काम कर रहा है और ज़्यादातर जो PhD अपॉर्चुनिटीज है सुपरवाइजर पर डिपेंड करती है। जो कोई भी let's say सभी कैंडिडेट्स एक ड्रीम कॉलेज ही सर्च करते हैं कि मुझे अ, ऐसी जगह से PhD करनी है जहाँ पे एक अच्छी रिसर्च फैसिलिटीज हो और वहाँ पे अच्छी you know computational facility हो जहाँ पे वो हाई वॉल्यूम ऑफ डेटा को प्रोसेस कर पाए। अब इमेज प्रोसेसिंग में अगर सुपरवाइजर अवेलेबल नहीं है और सेम टॉप यूनिवर्सिटीज में किसी दूसरे एरिया में अगर सुपरवाइजर अवेलेबल है उसको अपॉर्चुनिटी दूसरे एरिया में मिलनी चाहिए, तो क्या उसको कंप्रोमाइज करना चाहिए क्या इस केस को लेके?
थोड़ा सा क्योंकि ये बहुत सारे जो हैं ये, ये डाउट अभी भी बहुत सारे लोग कर रहे हैं। Let's say person who is currently interested in image processing और बाद में पता चला कि उसको जो PhD ऑप्शंस मिल रहा है वो एनएलपी एरिया में मिल रहा है। उस केस को कैसे टैकल करे वो?
देखिए यहाँ कई सारी पॉसिबिलिटीज हो सकती हैं।
हम्म।
जैसे कि आपने इमेज प्रोसेसिंग स्टार्ट किया, आप एनएलपी में चले गए, ठीक है।
हम्म।
तो उसमें क्या होता है कि, कि जब आप PhD में काम करना चालू करते हैं तो बहुत सारे इंटरडिसिप्लिनरी फील्ड्स होते हैं, मतलब कनेक्टेड होते हैं एक दूसरे से।
हम्म।
तो आप जैसे इमेज प्रोसेसिंग किए, थोड़ा सा फिर एनएलपी उधर लगा दिए, तो फिर धीरे धीरे आप एनएलपी में थोड़ा खिसकते चले गए, तो फिर आपको पता ही नहीं चलता कि हम कब एनएलपी में एंटर कर गए, ठीक है ना।
हम्म हम्म। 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 हम्म।
मतलब ये इंटरकनेक्टेड है, इस वजह से कुछ लोग चले जाते हैं। पर लेकिन कुछ लोग बिल्कुल ही फील्ड चेंज कर लेते हैं, उनका खुद का ही प्रॉब्लम होता है क्योंकि उन्होंने स्टार्टिंग से ही मतलब कुछ सोचा नहीं था, बस PhD में एडमिशन ले लिया और माइंड में आया कि हाँ ये सब्जेक्ट अच्छे से पढ़े थे, बस उसमें स्टार्ट कर दी।
हम्म। हम्म।
फिर बाद में पता लगता है कि अरे ये तो बहुत कॉम्प्लिकेटेड है, we need to change the subject है। और सो, ये सब चीज़ों को फैक्टर को पहले से दिमाग में रखना चाहिए। PhD एडमिशन लेने से पहले ही हमें कौन सी टॉपिक पे करना है, क्या हमारा मतलब क्या हम काम करेंगे, किस लेवल का काम करेंगे, ये सब चीजें मतलब थोड़ा बहुत आइडिया होना चाहिए।
हम्म। हम्म।
पूरा तो आइडिया नहीं हो पाता है PhD की स्टार्टिंग में, है ना।
हम्म।
कुछ लोग तो सिनॉप्सिस में कुछ लिखते हैं और जब फाइनल थीसिस सबमिट होती है तो उसमें सिनॉप्सिस से रिलेटेड कुछ होता ही नहीं है, है ना।
हम्म।
तो वो डिपेंड करता है क्योंकि आपका इंटरेस्ट चेंज होता रहता है टाइम टू टाइम, जैसे आपका टाइम निकलता रहता है वो इंटरेस्ट चेंज होता रहता है।
<laughs> हम्म।
तो ये एक कॉम्प्लिकेटेड क्वेश्चन है, इसका आंसर इतना आसान नहीं है।
हम्म।
जो करता है, जो इसको जो एक्सपीरियंस लेता है उसी को पता लगता है कि तो कैसे मतलब करना है।
तो PhD जो है, जैसे PhD करना और पब्लिकेशंस और टॉप यूनिवर्सिटीज, अगर तीनों को मैं एक एक, एक ट्रायंगुलर अप्रोच करें, है ना, तो आ, कोई एक PhD जो है जैसे स्टेट गवर्नमेंट यूनिवर्सिटी से या किसी स्टेट प्राइवेट यूनिवर्सिटी से कर रहा है, दूसरा बंदा IIT से कर रहा है, तीसरा एनआईटी से कर रहा है, और जो है कोई जो है हॉट टॉपिक पे कर रहा है कर रहा है, तो इस इसका परसेप्शन कैसे चेंज किया जाए कि मतलब PhD जो है एक स्ट्रॉन्ग पब्लिश पब्लिकेशंस का ही एक मतलब जो है ज्यादा प्रेफरेबल होना चाहिए, या फिर टॉप रैंक यूनिवर्सिटी से जो PhD किया है, बहुत मैंने कुछ केसेस ऐसे देखे हैं कि जो लो रैंक यूनिवर्सिटी से PhD कर रहे हैं उनके बहुत अच्छे रिसर्च पेपर हैं, हाँ, लेकिन उनको जो पोजीशन मिलनी चाहिए, जहाँ पे उनको बैठना चाहिए वहाँ पे नहीं बैठ पा रहे हैं। लेकिन जिनके रिसर्च पेपर बहुत लो क्वालिटी के हैं लेकिन उनकी PhD जो है टॉप रैंक यूनिवर्सिटी के है, लेकिन वो वो लोग जो है हम्म शायद कि अच्छी जगह बैठ पा रहे हैं। तो ये परसेप्शन जो है कैसे जो है इसको हैंडल किया जाना चाहिए सोसाइटी को लेके, काफी जो है। और ऐसे केस में जो है जो फ्यूचर में आने वाली जो PhD एस्पिरेंट हैं वो बड़ा डिमोटिवेट होते हैं, उनको लगता है कि नहीं चलो पब्लिकेशंस बेकार भी रहेगा लेकिन अच्छी यूनिवर्सिटी है तो वहीं से करना है बल्कि दो चार से साल वेट कर लेंगे PhD करने के लिए। तो ये, ये मतलब इस चीज़ को आप कैसे मतलब इनपुट देना चाहेंगे?
देखिए जो भी आप ये एक तो क्वेश्चन आपने पूछे हैं इनका क्लियर कट आंसर नहीं है पर लेकिन मैं ट्राई करता हूँ हम्म। अपने वर्ड्स में मतलब एक्सप्लेन करने के लिए। ऐसे हम्म। आपने बोला टॉप इंस्टीट्यूट फाइन मतलब लोग टॉप इंस्टीट्यूट में क्यों जाना चाहते हैं? फाइन टॉप इंस्टीट्यूट का मतलब होता है कि जिसमें नॉलेज है वही मतलब जिसमें नॉलेज है या फिर जिसके अंदर कुछ थोड़ा सा आ, मतलब अच्छा जिसने काम किया है वही पहुँच सकता है। हर एक कोई नहीं पहुँच सकता है ठीक है? और जैसे कि मैं आपको पहले ही बताया था अगर टॉप इंस्टीट्यूट है तो वहाँ पे सुपरवाइजर अच्छा होगा वहाँ पे फैसिलिटी रिसर्च जब PhD करते हैं रिसर्च करते हैं तो वहाँ फैसिलिटीज़ अच्छा होना चाहिए तो वो फैसिलिटीज़ आपका अच्छा होगा ऑफ़ कोर्स और फैसिलिटीज़ अच्छा होगा और सराउंडिंग एनवायरनमेंट फाइन ये चीज़ें बहुत मैटर करती हैं तो ये सब चीज़ें अच्छी होंगी तो आपका ऑटोमेटिकली पब्लिकेशंस भी ठीक ठाक आ जाएगा फाइन अब आप ये इसमें बहुत बड़ा झोल मोल है जो आप मतलब नंबर ऑफ़ पब्लिकेशंस का बोल रहे हैं और कम पब्लिकेशंस का बोल रहे हैं। अगर आप अच्छी जगह जाएँगे तो डेफिनेटली मैं बिलीव करता हूँ कि वहाँ पे आपका पब्लिकेशंस कम ही होगा क्योंकि they focus on the quality work. अगर आप क्वालिटी वर्क करना चाहोगे PhD में तो आपका पब्लिकेशंस कम ही प्रोड्यूस होगा। फाइन कुछ एक्सेप्शनल केस हैं जो अच्छा मतलब ज़्यादा पब्लिश कर रहे हैं उनके बारे में हम बात नहीं कर रहे we are talking in general. तो एक अच्छा पेपर लिखने के लिए करने के लिए कम से कम आपको कम से कम छह सात और आठ महीने का वक्त चाहिए। आपको एक्सपेरिमेंट करना है आपको पेपर लिखना है और सब चीजें करनी है तो उसमें सिक्स टू सेवन और टू एट मंथ्स आपको चाहिए एक पेपर टन अगर आप अकेले काम कर रहे हैं उस पर तो।
हम्म।
तो इस वजह से वहाँ पर पब्लिकेशन थोड़ा कम होता है पर लेकिन अगर आप PhD करने के बाद जॉब के लिए इंटरव्यू देने जा रहे हैं किसी अच्छी जगह पे तो वो फ़र्स्ट ये लोगों का कॉम्प्लिकेशंस है कि आपका काम अच्छा है तो जॉब बहुत अच्छी जगह पे लगना चाहिए।
हम्म।
ठीक है काम अच्छा है नॉलेज है जॉब लगेगी पर लेकिन आपका जो रिज्यूम देखेगा उसमें फ़र्स्ट इंप्रेशन आपने कहाँ से डिग्री ली है इस चीज़ का पड़ता है।
हम्म। हम्म।
फाइन आपने कहाँ से डिग्री ली है इसका चीज़ का पड़ेगा।
हम्म।
फिर आपके आता है पब्लिकेशंस आपका मार्क्स कितना है आपका जो ग्रेजुएशन में पोस्ट ग्रेजुएशन में मार्क्स कितना है ये सब चीज़ें आती हैं। तो वो ठीक है अच्छा बंदा है और मतलब अच्छे से काम किया है और नॉर्मल जैसे स्टेट गवर्नमेंट से PhD किया है ठीक है। पर लेकिन अगर मान लीजिए एक IIT वाला बंदा बैठा हुआ है जिसने IIT से PhD किया है एक स्टेट गवर्नमेंट वाला जिसके अच्छे पब्लिकेशन है फाइन स्टेट गवर्नमेंट वाला वाले का खूब पता होगा उस इंटरव्यूअर को कि इसने बहुत कुछ फेस किया होगा अपनी लाइफ में, क्योंकि इसको रिसर्च फैसिलिटी जो इतनी अच्छी नहीं मिली होंगी जितनी कि इस IIT वाले को मिली होंगी।
हम्म।
फाइन, इसको गाइड उतना अच्छा नहीं मिला होगा जितना IIT वाले को मिला होगा, इसका बैकग्राउंड उतना अच्छा नहीं होगा जितना उसका IIT वाले का बैकग्राउंड है।
करेक्ट। हम्म।
इन सब चीजों का अगर कंक्लूजन निकाला जाए तो उस बेसिस पर सिलेक्शन करते हैं ये लोग।
हम्म।
ऐसा नहीं है कि मतलब वो कम प्रोफाइल वाले को लेना नहीं चाहते हैं, पर लेकिन अगर आप India जैसी कंट्री की बात करोगे तो वहां पर मतलब अगर आपकी एक वैकेंसी है तो 20 एप्लीकेशन आपके तैयार रहते हैं।
हम्म।
कुछ अच्छी एक वैकेंसी है तो 20 एप्लीकेशन तैयार रहते हैं, और 20 एप्लीकेशन मान लो फैकल्टी पोजीशन के लिए फॉर एग्जांपल, या फिर इंडस्ट्री में किसी अच्छी पोजीशन के लिए है, और उसमें मान लो 20 एप्लीकेशन में आपको एक या दो या तीन IIT वाले मिल जाते हैं, तो मोस्टली चांस है कि IIT वाला ही हायर होगा, क्योंकि उसका बैकग्राउंड स्ट्रांग है, उसका जो सुपरवाइजर है वो स्ट्रांग है जिसने अच्छा नॉलेज दिया है, फाइन, उसका पब्लिकेशन जो किया है चाहे कम किया है पर लेकिन वो स्ट्रांग ही होगा, क्योंकि अच्छा सुपरवाइजर है तो वो बेकार वाले पब्लिकेशन तो करने ही नहीं देगा।
हम्म। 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 हम्म।
तो ये सारी चीजें हैं, इस बेसिस पे मतलब वो सिलेक्शन होता है।
हम्म।
और हम ये नहीं कह सकते हर टाइम पे कि मतलब अनफेयर हुआ है सिलेक्शन, ये सब कुछ नहीं हुआ है, पर लेकिन ये सब फैक्टर की वजह से मतलब जो नॉर्मल कॉलेज वाले हैं वो पीछे रह जाते हैं, क्योंकि कंपटीशन बहुत ज्यादा है India जैसी कंट्री में।
हम्म। ओके, तो ये तो वही PhD की बातें। अब जो है अ, जैसे एरिया किसी ने स्पेसिफाइड, स्पेशली आज के टाइम पे अगर हम आपका जो एरिया है machine learning deep learning area पे आप ज्यादातर फोकस रख रहे हो, तो इसको कैसे फोरकास्ट करोगे आप? इसका क्या लॉन्ग टर्म जो है अपॉर्चुनिटीज हैं, और अभी कौन कौन सा एरिया है जो अभी भी बचा हुआ है जहाँ पे Machine Learning deep learning researchers को फोकस रखना चाहिए, जो नए एस्पिरेंट हैं जो PhD करना चाहते हैं, और कैसे मतलब इस चीज को आप गाइड करेंगे?
देखिए, मैं Machine Learning में मेरे को इंटरेस्ट अभी ज़्यादा टाइम नहीं हुआ है, क्योंकि Machine Learning भी एक नया फील्ड है। तो मेरा PhD के जब मेरा फाइनल ही था, मतलब 2018 में मेरा PhD कंप्लीट हुआ, तो फिर 2016 17, 2017 अराउंड मैं Machine Learning स्टार्ट किया था, 16 एंड और 17 बिगिनिंग, तो तभी से Machine Learning पढ़ना स्टार्ट किया।
हम्म। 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 हम्म।
तो मुझे पता है और, और पहले भी पता था कि मतलब Machine Learning बहुत आगे जाने वाला है, बहुत एडवांस इसमें टेक्नोलॉजी आने वाली है, और इसीलिए मैंने अपना पोस्ट डॉक भी उसी रिलेटेड फील्ड में ज्वाइन किया।
हम्म। हम्म।
मेरा Machine Learning department section से ही पोस्ट डॉक है, University of Copenhagen Denmark से।
हम्म। हम्म।
तो मतलब वहाँ काफ़ी कुछ सीखा।
और जो डिफरेंट अगर आप एप्लीकेशंस की बात करेंगे मशीन लर्निंग की डीप लर्निंग की तो they are too huge means आप कोई भी फ़ील्ड नाम ले कोई भी फ़ील्ड बोल दीजिए जिसमें ये टेक्निक्स यूज़ नहीं हो रही हो मशीन लर्निंग या डीप लर्निंग और लोग इट्स एडवांस एरा जो अभी टाइम है वो एडवांस है काफ़ी एडवांस है। लोग क्विक चाहते हैं डिसीज़न क्विक चाहते हैं। लोगों के पास टाइम नहीं है फाइन सोचने के लिए करने के लिए टाइम नहीं है फाइन तो उनको जो सॉल्यूशन चाहिए क्विक चाहिए और एक्यूरेट चाहिए। तो वो ह्यूमन के बस की बात नहीं है। आगे आगे वाले टाइम में ह्यूमन की बस की बात नहीं होगी। तो इसलिए वो केवल मशीन लर्निंग और एआई आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस पे ही सब कुछ ये फोकस करेंगे। तो इसका मतलब इसको बहुत अभी है स्कोप है। करीब अगर आगे आने वाले दस या पंद्रह साल की बात करेंगे तो इसका अभी कुछ नहीं बिगड़ने वाला है। मशीन लर्निंग और डीप लर्निंग पूरा इसी तरह से छाया रहेगा और बढ़ेगा ही। हाँ इसके कुछ वेरिएंट्स आते आ, आते रहेंगे जैसे कि machine learning deep learning machine learning आया देन डीप लर्निंग आया और अब डीप लर्निंग की भी कई सारी टेक्नोलॉजी आ रही है तो इस तरह से मतलब धीरे धीरे बढ़ता रहेगा। पर लेकिन आ, का, काफ़ी अच्छा स्कोप है मशीन डीप लर्निंग। स्पेसिफिकली आप बात करेंगे तो मेडिकल मेडिकल फ़ील्ड वो बहुत ही ज़्यादा हो रहा है मेडिकल फ़ील्ड में मशीन लर्निंग और डीप लर्निंग का तो। क्योंकि आगे आने वाले टाइम में लाइक बीमारियाँ बढ़ेंगी तो लोग मतलब ये टेक्निक्स काफ़ी अप्लाई कर रहे हैं।
अच्छा तो एक मशीन लर्निंग रिसर्चर्स के लिए जो सबसे ज़्यादा स्पेशली जो रिसर्चर्स हैं जो मेजर प्रॉब्लम फेस कर रहे हैं डेटा का है ना? ज़्यादातर जो एकेडमिक इंस्टीट्यूशंस हैं इनके पास रियल टाइम डेटा नहीं है है ना? और जो है इंडस्ट्री ऑफकोर्स अगर जो टॉप आईआईटीज हैं वहाँ पे उनके साथ इंडस्ट्री लिंकअप्स अच्छे हैं लेकिन जो टॉप एस्पिरेंट रिसर्चर हैं जिनको लगता है कि मुझे बहुत अच्छा रिसर्च करना है उनके पास स्किल्स भी अच्छी है अच्छी प्रोग्रामिंग स्किल्स है अच्छी जानकारी भी है कि वो एक रॉ डेटा के साथ कैसे वो खेल सकते हैं। तो ये जो है डेटा डेटा वाली चीज़ों को कैसे हैंडल करें एक मशीन लर्निंग रिसर्चर जो है एक हाई डायमेंशन डेटा को कहाँ से वो सोर्सिंग करें कैसे वो एक्सप्लोर करें ये सब चीज़ों के बारे में कैसे आप अपना इनपुट देंगे?
देखिए डेटा की अगर आप बात करेंगे आपको प्रैक्टिकल के लिए डेटा चाहिए अपना तो हाँ। बहुत सारी ओपन सोर्स वेबसाइट्स हैं उनसे हाँ। आप डेटा सेट डाउनलोड कर सकते हैं।
हाँ।
कुछ एप्लीकेशंस को निकाल दें कुछ एप्लीकेशन एरियाज़ को निकाल दें तो मेजोरिटी ऑफ़ एप्लीकेशंस में आपको डेटा सेट अवेलेबल हैं फ्री ऑफ़ कॉस्ट ऑनलाइन आप उनको यूज़ करो। और जैसे आप अपना PhD अपना रिसर्च करने के बाद इंडस्ट्री में जाते हैं या एकेडमिक्स में जाते हैं तो वो एकेडमिक्स का या इंडस्ट्री का रिस्पॉन्सिबिलिटी है वो आपको डेटा सेट प्रोवाइड कराएँगे। तो इस तरह से सॉल्व होती हैं problem and like data sets का कोई मतलब अभी मेजर इश्यू नहीं है कि डेटा सेट नहीं है। बहुत सारा डेटा सेट अवेलेबल है जिससे आप अपना प्रैक्टिस कर सकते हैं।
हम्म। हम्म। अच्छा संदीप सर, एक और जो है जो अधिकतर डाउट काफी सारे PhD होल्डर्स को आता है, PhD के बाद भी क्या पोस्ट डॉक किया जाए, और इस पे आपका डिसीजन जो है कैसे हुआ? क्योंकि अब मुझे जहाँ तक पता है कि PhD के आगे कोई पढ़ाई नहीं है। अब जो India में एक नया ट्रेंड स्टार्ट हो गया है कि नहीं पोस्ट डॉक भी करना है <laughs> तो अब जो है बड़ी बड़ी नौकरियां छोड़ के लोग पोस्ट डॉक के लिए जा रहे हैं, और भी पोस्ट डॉक India से नहीं करना है, बाहर के globe top rank you know university से करना है। अब ये जो है पोस्ट डॉक एस्पिरेंट्स को कैसे अच्छी यूनिवर्सिटी सर्च करें और पोस्ट डॉक करना क्यों जरूरी है, उससे क्या जो है वो अल्टीमेटली वो भी तो एक एकेडमिक इंस्टीट्यूट्स में किया जाता है, बहुत कम जो है इंडस्ट्रीज ऑफर करती है, लाइक ऑफकोर्स टॉप industries कर रही है post doctoral offer, but top universities में कैसे सर्च करें और क्यों जरूरी है पोस्ट डॉक करना, यहाँ से स्टार्ट करें और कैसे जो है top research laboratory find out किया जाए पोस्ट डॉक के लिए, उस पर आप थोड़ा सा इनपुट दें।
एक अच्छा क्वेश्चन है।
हम्म।
PhD क्या होता है? PhD एक is a just kind of training.
हम्म। हम्म।
आपका कोई भी स्टूडेंट एमटेक करके आता है, वो अपना PhD में एडमिशन ले लेता है।
हम्म।
उसको उतना नॉलेज नहीं होता है रिसर्च के बारे में कि हमें ये इसमें ये रिसर्च करना है, ऐसे करने से ये रिसर्च होता है। तो PhD में वो सीखता है। PhD is a learning process,
hmm.
जब PhD में सीख के एक या दो या चार पब्लिकेशंस कर लेता है तो उसको डिग्री अवार्ड हो जाती है, ठीक है।
हम्म। हम्म।
अब पब्लिकेशन करने के बाद उसको उतना नॉलेज हो जाता है कि हाँ मैं इस फील्ड में कुछ अच्छा कर सकता हूँ, इस फील्ड में कुछ अच्छा काम कर सकता हूँ, फाइन। तो उसके लिए एक ऑप्शन है, क्योंकि PhD के बाद दोबारा PhD करना तो एक तरह का मतलब थोड़ा अच्छा नहीं रहेगा, तो उसके लिए क्या ऑप्शन है, PhD के बाद पोस्ट डॉक कर सकता है, फर्दर रिसर्च। पोस्ट डॉक कोई भी मतलब डिग्री नहीं है, वो एक तरह का एक्सपीरियंस ही, जैसे आप फैकल्टी हो, फाइन, और या फिर आप इंडस्ट्री में काम कर रहे हो, इसी तरह से वो भी एक तरह का एक्सपीरियंस ही है। जितने साल का पोस्ट डॉक करोगे उतने साल का आपको एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट मिल जाएगा रिसर्च का।
हम्म।
तो वहां पे आप एडवांस लेवल की अपनी रिसर्च कर सकते हैं और और बाय गॉड ग्रेस आपको अच्छी यूनिवर्सिटी मिल जाती है।
हम्म।
तो सेम वही मेरी कहानी है, मतलब अच्छा आपको सुपरवाइजर और आपको सब अच्छी फैसिलिटीज और बहुत कुछ नया सीखने को मिलता है, जिसने आपको अच्छी अच्छी चीजें सीखने को मिलेंगी जिसके बारे में आपने कभी सोचा भी नहीं होगा कि मतलब ये भी हो सकता है क्या,
हम्म।
तो वही एडवांटेज होता है इन सब चीजों का, जितना ऊपर लेवल पे, जितने अच्छे लेवल पे जाओगे उतना मतलब अच्छी अच्छी चीजें सीखने को मिलती रहेगी।
तो जैसे आपका जो पोस्ट डॉक है Denmark से है, तो आप जो है IIT की लेबोरेटरीज में और Denmark की जो कोपेनहेगन यूनिवर्सिटी है वहाँ के लेबोरेटरी में क्या डिफरेंस आपने पाया? मतलब अभी India को क्या इसमें इम्प्रूव करने की जरूरत है जो टॉप IIT में, क्या एक, मतलब इक्वली रिसोर्सेस अवेलेबल थे या फिर क्या डिफरेंसेस थे दोनों में, थोड़ा सा आप हमें बताएं।
देखो, वो डिपेंड करता है place to place. I'm not pointing out any specific IITs or uh, like other things, but like it also depends on your boss, your supervisor, fine, how they are dealing.
hmm. Hmm.
तो uh, मैं एक एग्जांपल बताता हूँ, जैसे कि हम University of Copenhagen में we collaborated with radiologist doctors. तो जो डॉक्टर्स थे, मेडिकल डॉक्टर्स, उन्होंने हमें डेटा सेट प्रोवाइड कराया, हमने उस डेटा सेट पे काम किया और उन्होंने अपने रिजल्ट को वैलिडेट किया।
हम्म। हम्म।
Means we are continuously we are we were interacting with the doctors, with the radiologist, fine. तो I don't know IIT में भी फायदा ऐसा होता होगा, मुझे ज्यादा आइडिया नहीं है, पर मेरे Dhanbad में, IIT Dhanbad में वैसा नहीं था जिसमें मतलब रियल टाइम पे मतलब काम कर रहे हो।
हम्म। हम्म।
पर मैं मैं यहाँ पे ये पॉइंट नहीं कर रहा हूँ कि मतलब IIT में ऐसा नहीं होता, वो होता होगा, ठीक है।
हम्म।
तो पर लेकिन मैंने नहीं देखा था अभी तक, ठीक है।
हम्म।
और जो पब्लिकेशंस कर रहे हैं जैसे अपना कोपेनहेगन में, ठीक है, वो mostly focus on top tier conference publications, जो कि आपके ए स्टार कॉन्फ्रेंस पब्लिकेशंस हैं, फाइन, जैसे MICCAI, fine, and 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 top transaction, top journals, fine.
हम्म। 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 Hmm.
So so ये सब चीजें डिफरेंस थी।
हम्म।
एंड uh, जो भी आपका बैकग्राउंड है, मैं भी रिसोर्सेज का तो कोई कमी नहीं था। आई ऑफ कोर्स IIT में भी रिसोर्सेज का कमी नहीं है, IIT में भी रिसोर्सेज हैं, और आपको IIT भी अपना टॉप रैंक इंस्टीट्यूट्स है, उसमें कोई डाउट नहीं है, तो वहाँ है।
हम्म। हम्म। हम्म।
पर लेकिन आप थोड़ा सा लोअर लेवल पे जाओगे IIT तो वहाँ डिफरेंस आ जाता है। तो इसलिए ये बोला कि मतलब अच्छे से बाहर से पोस्ट डॉक अच्छी यूनिवर्सिटी से हो जाए तो आपका एक्सपोजर थोड़ा सा ठीक हो जाएगा।
हम्म, लेकिन Indian PhD holders post doc को एक डिग्री मानते हैं, एक्सपीरियंस नहीं मानते। मैं आपको बता दूं।
वो जब पोस्ट डॉक ज्वाइन कर लेते हैं सब सीख जाते हैं <laughs> कि डिग्री है या क्या है, वो सब पता लग जाता है उसमें।
हाँ। हाँ, तो अच्छा, अब अब जो है आप जो है आप आज के टाइम पे लंदन में सेटल्ड हैं एंड Cardiff Metropolitan University में एज ए Lecturer काम कर रहे हैं। मैं अपने व्यूअर्स को बता दूं कि यूके में जो है Lecturer की position equivalent to assistant professor in India माना जाता है। और जो है जैसे India में असिस्टेंट प्रोफेसर से कोई भी पोजीशन स्टार्ट होती है, वहाँ पे Lecturer, फिर सीनियर Lecturer, फिर रीडर, इस तरह की जो है ब्रिटिश एजुकेशन सिस्टम का अलग सिस्टम है। तो सब एक ही है, बस नेमिंग कन्वेंशन जो है अलग अलग है। तो आप जो है ये ग्लोबल अपॉर्चुनिटीज में कैसे बिलीव किए? क्या बहुत सारी IITs India में भी, एनआईटीज जो है उनमें आप जो है अपने आप को एज ए नो असिस्टेंट प्रोफेसर काम करने के बजाय आपने ऐसा क्यों सोचा कि मुझे जो है अब यूरो, यूरोप या यूके में सेटल होना चाहिए Denmark के बाद?
देखिए, मैं स्टार्टिंग में एसआरएम यूनिवर्सिटी में जॉब कर रहा था PhD के बाद, जब मैं before joining my post doc in Denmark, तो एसआरएम यूनिवर्सिटी से मैं केवल पोस्ट डॉक करने के लिए ही बाहर गया था।
हम्म। हम्म। हम्म, हम्म,
हालांकि मेरा प्रॉपर्टी भी है उधर आंध्र प्रदेश में एसआरएम में, तो मैं सोच रहा था इधर ही वापस आएंगे अपने एसआरएम में पोस्ट डॉक करने के बाद।
हम्म। हम्म, हम्म।
पर लेकिन once I joined a postdoc in Copenhagen University, then I believed like there is something more to do in this world.
हम्म। hmm. हम्म।
तो फिर उसी चीज को ध्यान में रखते हुए मैंने सोचा कि कुछ टाइम और बाहर बिताया जाए तो थोड़ा अच्छा रहेगा, क्योंकि बहुत सारी डिफरेंट चीजें मिली मुझे India से।
हम्म।
हालांकि मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि India में मतलब बहुत सारे कमी है या बहुत सारे प्रॉब्लम है, ऐसा कुछ नहीं है।
हम्म। हम्म।
India भी बहुत अच्छा है, बहुत मतलब यहाँ बहुत मतलब कॉस्टली है सब चीजें, वहाँ उतना कॉस्टली नहीं है, वो सब चीजें अच्छी हैं।
हम्म।
पर लेकिन कुछ फैक्टर्स हैं जैसे फैमिली और work life weekend, work sorry work life balance, तो वो है।
हम्म। hmm. हम्म।
जैसे यहाँ पे आपको नाइन टू फाइव काम करना है तो आपको नाइन टू फाइव ही काम करना पड़ेगा, फाइव ओ क्लॉक के बाद आप फ्री हो, ठीक है, और कोई भी आपको मतलब डिस्टर्ब नहीं करेगा कॉल करके या ये कहेगी।
हम्म। हम्म। हम्म।
आपको India के एक दो एग्जाम्पल बता दूं, वहां पे आपको दस या ग्यारह बजे भी आपको कॉल करके जगा सकते हैं आप में, वो कहेंगे कि Sandeep you need to do this work and I am expecting you need to complete it now.
हाँ, मिडनाइट के पहले कंप्लीट करके भेजना है उसको।
सो हाँ, हाँ, तो वो, वो चीजें कॉम्प्लिकेटेड हैं। उन चीजों से मुझे काफी मतलब मैं बहुत सिंसियरिटी से काम किया हूँ, जहाँ भी काम किया हूँ, जिस भी ऑर्गेनाइजेशन में किया हूँ, कई सारी ऑर्गेनाइजेशन में मतलब रहा हूँ मैं, और मेरा फीडबैक सब जगह अच्छा ही रहा है, ठीक है।
हम्म। हम्म। हम्म।
पर लेकिन तब भी उसके बावजूद भी मान लो पूरा दिन कोई भी बंदा काम कर रहा है और रात में तुम उसको खटखटा रहे हो दरवाजा उसका कि Sandeep you need to finish this one by calling, <laughs> तो वहां सब चीजें मतलब प्रॉब्लम आ जाती है।
हम्म। हम्म। हम्म।
चलो मनी मैटर्स, मनी वो है, पैसा है, पर लेकिन लाइफ भी तो देखनी है। दूसरा, अगर आप कंपैरिजन करोगे, जैसे कि आप Denmark का India का कंपैरिजन करोगे या फिर यूके का और India का कंपैरिजन करोगे, तो समथिंग there is a different, कहीं ना कहीं कुछ डिफरेंट है।
हम्म। हम्म।
फाइन, तो उसी डिफरेंट को उस
हम्म। ऑफ कोर्स यूके, यूके बारे में आउट, आउट ऑफ India जो है प्रोफेशनलिज्म ज्यादा है, मतलब, अ, वो काम टाइम पे ही आपको काम देंगे, ऑफिस आवर्स के बाद जो है आप अपनी फैमिली के साथ रहें, ज्यादा वक्त जो है फैमिली के साथ गुजारें, वो आपका जोन है। और जो India, इंडियन एजुकेशन सिस्टम ऐसा देखने को नहीं मिलता। Correct.
Uh, not even education system, if you are talking for industry also, there is a, uh, uh, like a complication industry, like, uh, like whole night we are working, whole day we are working, and in last sometimes like we are not getting reward for that also.
हाँ। hmm. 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 Hmm.
Hmm.
Appreciation matters like uh, much. Fine, if you are doing work, then you should be appreciated by your seniors, by the management, but like we are not getting the award.
hmm. hmm.
So these are the some factors and points by which like I settled in UK.
hmm.
And let's see for some more time I will be here.
hmm.
And uh, I don't know about the future, uh, where I will be, but right now I have a permanent position in uh, UK, so I'm here.
hmm. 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 Okay, so अभी वहाँ पे कौन कौन से कोर्सेज आप पढ़ा रहे हैं? Cardiff, I think Cardiff CMU, right? The shortcut is CMU.
Cardiff Metropolitan University, yeah. Yeah.
या तो um, इस- क्या मतलब कौन कौन से कोर्सेज पढ़ा रहे हैं और अ, कैसे जो है वहाँ का वहाँ के स्टूडेंट्स जो है कैसे, ऐसे India में भी आपने टीचिंग किया है, दोनों में डिफरेंसेस क्या हैं और जो है आपको स्टूडेंट तो हर जगह के एक ही होते हैं, लेकिन किस तरह के क्वेश्चंस पूछते हैं स्टूडेंट जिसका जो है रिप्लाई करने में आपको अ, थोड़ा प्रिपेयर होके आना पड़ता है। मतलब टीचिंग भी आज के टाइम बड़ी चैलेंजिंग हो गई है, यू नो, क्योंकि काफी जो है अपने आप को अ, मतलब ऐसा लग रहा है कि हर एक क्लास के पहले ही हमारा एक एग्जाम होने वाला है। हाँ। <laughs> इस तरह के हमें एज ए टीचर एक बेस्ट टीचर बनने के लिए इतनी प्रिपरेशंस करनी पड़ती है। तो कैसे क्या क्या डिफरेंसेस होते हैं दोनों जोन के उसमें?
Hmm. Yeah, I completely agree with you.
हम्म।
Uh, और अभी मेरे टाइम मेरे साथ में ऐसा कुछ ज्यादा नहीं है, उसके को, को, कुछ रीजन है क्योंकि मुझे करीब मोर देन सिक्स इयर्स का टीचिंग एक्सपीरियंस है।
हम्म। हम्म।
अगर मैं PhD और एमटेक को अलग निकाल दूँ इसके अलावा, हालाँकि PhD एमटेक में भी टीचिंग कुछ करना पड़ता है, तो वो एक्सपीरियंस मेरा अभी काम आ रहा है, ठीक है।
हम्म। करेक्ट। हम्म। हम्म।
दूसरा ये है कि मुझे जो सब्जेक्ट अलॉट हुए हैं वो मेरे रिसर्च से रिलेटेड अलॉट हुए हैं। दोनों ही सब्जेक्ट डेटा साइंस से रिलेटेड हैं।
हम्म।
One is data analytics, fundamental of data analytics, and uh, another is programming in data science.
हम्म।
तो दोनों सब्जेक्ट रिलेटेड हैं और दोनों ही सब्जेक्ट मेरे रिसर्च से रिलेटेड हैं, तो उसमें ऑलमोस्ट सारी चीजें मुझे पहले से ही आती हैं, जस्ट एज ए रिवीजन करना है।
करेक्ट। हम्म।
और स्टूडेंट जब हम पहले ही इतना उसी फील्ड में रिसर्च कर चुके हैं, इतना पढ़ चुके हैं, तो स्टूडेंट कहाँ बाहर का क्वेश्चन पूछ पाएगा।
हम्म।
तो सीधे सी बात वही है। तो अभी थोड़ा सा उतना प्रॉब्लम नहीं आ रहा है, पर मेरा कोशिश रहती है, मेरी कोशिश रहती है कि स्टूडेंट को ज्यादा से ज्यादा नॉलेज देने का और जो पूछ रहा है उससे ज्यादा बताने का।
हम्म।
तो और आ, मेरा एज मैं आपको बता ही चुका हूँ मैथमेटिक्स का, तो जहाँ मेरी टीचिंग स्टार्ट होती है मैथमेटिक्स साथ में स्टार्ट होता है, तो वो थोड़ा सा चलता है।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो इस वजह से।
हम्म।
और स्टूडेंट्स की बात करेंगे तो स्टूडेंट का लेवल तो सब जगह मतलब मोर और लेस सेम ही रहता है, है ना।
सही है। हम्म।
तो कुछ अपने इंडियन स्टूडेंट्स भी हैं, कुछ India के आसपास के एशियन स्टूडेंट्स भी हैं, और मतलब और अपने यहाँ के भी हैं, लंदन वगैरह के, तो सब मिक्स है यहाँ पे, इंटरनेशनल एनवायरनमेंट है।
हम्म। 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 हम्म।
हम्म। अच्छा, तो ब- ये जैसे अ, काफी आज के टाइम पे बड़ा चैलेंजिंग हो गया है टीचिंग भी। एक टाइम होता था कि टीचर्स को सबसे रिलैक्स जॉब माना जाता था और सब लोग रिस्पेक्ट करते थे कि अरे गुरुजी हैं, टीचर्स हैं, प्रोफेसर हैं, यार सबसे आराम की जिंदगी उन्हीं की है। आज के टाइम पे क्या फील करते हैं, क्या ये जो वर्क लाइफ बैलेंस का जो फंडा है एक टीचर्स क्या कर रहा है? मुझे तो ऐसा लग रहा है कि इन करंट सिनेरियो जो है इंडस्ट्री वालों से ज्यादा काम जो है आज के टाइम पे टीचर कर रहा है, एक मतलब अ, जो यूनिवर्सिटी प्रोफेसर्स कर रहे हैं, जो ट्वेंटी फोर आवर पढ़ाई में जो छोटा बहुत टाइम बचा फिर रिसर्च में, तो इतने कंडीशंस जो है टीचरों के ऊपर डाल दिया गया है कि मतलब मुझे नहीं लगता कि दस सेकंड मतलब छह सिक्स टू एट आवर्स भी पीसफुली सो रहे होंगे टीचर्स।
हाँ, वो आपका बिल्कुल सही बात है।
<laughs>
टीचिंग आज के टाइम पे बहुत ही चैलेंजिंग जॉब है, इतना आसान नहीं है।
हम्म।
और मैं कहूँगा कि teaching is more complicated than industry now it is, because we need to handle in industry just we are working on particular project and we are solving the problem related to that project, but in teaching we are handling many other activities apart from teaching also, like some admin responsibility.
hmm. correct. hmm. hmm.
We need to guide the M.Tech students, master student, we need to guide the PhD student, like that.
hmm. hmm.
Fine.
Hmm.
So बहुत सारी चीजें हैं, बहुत सारे डिस्टर्बिंग फैक्टर्स हैं इन बिटवीन जो कम, जो आते हैं।
हम्म। हम्म।
तो जिसको इंटरेस्ट है टीचिंग का उसी को जाना चाहिए टीचिंग फील्ड में।
हम्म। हम्म। हम्म।
फाइन।
हम्म।
तो जैसे कि मेरा इंटरेस्ट है तो मुझे इन सब चीज़ों को करने में अच्छा लगता है। पर लेकिन हाँ, जो आपका बात था वो सही है कि मतलब वर्कलोड बहुत ज़्यादा रहता है, ठीक है, पर लेकिन हमेशा उतना वर्कलोड नहीं रहता, कभी आराम भी मिल जाता है।
हम्म। हम्म। हम्म।
मतलब कभी कभी ऐसा लगता है कि अब हमारे पास अभी काम ही नहीं है कोई।
हम्म। नहीं, मतलब मैं Computer Science के स्पेशली जो Computer Science टीचिंग प्रोफेशन में एक तो देखा है कि सामने अगर कंप्यूटर कंप्यूटर के सामने अगर कोई भी टीचर या प्रोफेसर या कोई भी प्रोफेशनल्स बैठा हुआ है, उनको लगता है कि वो बंदा या तो सोशल मीडिया साइट पे बिजी है, काम नहीं कर रहा है कुछ है। तो बड़ा मतलब डिफिकल्ट हो गया है कंप्यूटर साइंटिस्ट को या computer you know computer science professionals को जस्टिफाई करना कि नहीं रियली में मैं मेंटली काम कर रहा हूँ। तो ये ये जो हाइपोथेसिस है जो सोसाइटी की, इसको कैसे जो है इसको डील किया जाए?
देखिए, वो जो आप ये क्वेश्चन पूछ रहे हैं ये थोड़ा सा उस लेवल का है, जैसे एवरेज इंस्टीट्यूट हो गए या फिर जो लोअर लेवल के कॉलेज हो गए उनके लिए ये क्वेश्चन है।
हम्म।
अगर आप अच्छे इंस्टीट्यूट में हैं तो आप कोई भी नहीं पूछेगा आप काम कर रहे हो क्या कर रहे हो, क्योंकि वो आप इस पोजीशन पे आए हो तो आप ऑब्वियसली मतलब ऑनेस्ट हो गए और मतलब कोई भी धोखाधड़ी नहीं करेंगे, तो आपको आपसे ये कोई क्वेश्चन नहीं पूछने वाला कि आप मतलब क्या कर रहे हो क्या नहीं कर रहे हो, ठीक है ना।
हम्म। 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 हम्म।
तो वो आपके छोटे लेवल वाले इंस्टीट्यूट्स हैं और छोटी जगह हैं।
हम्म।
छोटी जगह इन द सेंस मतलब जो मतलब बिलीव नहीं करते हैं अपने एम्प्लॉय पे या कुछ भी।
हम्म।
मेरे यहाँ पे तो यहाँ जो यूके की बात करेंगे तो यहाँ पूरा टोटली मतलब कम्प्लीटली ओपन एनवायरनमेंट है। Means if you have a class then you need to come uh, in the college or in the university, otherwise you can work from home.
hmm. हाँ।
Fine.
Wow.
So मेरा भी वही है।
हम्म। हम्म।
पहले स्टार्टिंग में जब ज्वाइन किया था तब आता था मैं, पर देखा कि इधर कोई भी नहीं आता है, तो मेरा एक वीक में दो या तीन दिन जो भी तीन दिन क्लास होती है तो इन्हीं तीन दिन में आता हूँ, बाकी का अपने घर पे ही वर्क फ्रॉम होम करता हूँ, है ना।
हम्म। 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 अच्छा, तो अ, एक जो और मुझे चूँकि नॉर्थ India से स्पेशली मुझे तो लगता है कि सिक्सटी टू सेवेंटी परसेंट अभी भी जो है नॉर्थ इंडियन स्टूडेंट्स ये इंग्लिश फोबिया से जूझ जूझ रहे हैं, मुझे जहाँ तक लग रहा है, क्योंकि अभी भी जो इंग्लिश मीडियम के स्कूल्स हैं जैसे केंद्रीय विद्यालय हो गया और जवाहर नेहरू हो गया, बहुत सारे जो इंग्लिश मीडियम के स्कूल्स हैं डिस्ट्रिक्ट लेवल पे बहुत रेयर केस में है, एक दो दो हैं, और ज़्यादातर बच्चे जो हैं गवर्नमेंट स्कूल से स्टेट गवर्नमेंट इंस्टीट्यूट से ही करते हैं, है ना। और ऑफ कोर्स वहाँ का जो मीडियम है हिंदी मीडियम है। अब वो बच्चे एक्स्ट्राऑर्डिनरी टैलेंटेड हैं, लेकिन ये इंग्लिश की वजह से आज वो लेवल अचीव नहीं कर पा रहे हैं। हम्म, और वो जिस मुकाम पे उनको पहुँचना है, वो बहुत अच्छे कोडर हैं, बहुत अच्छे प्रोग्रामर हैं, और इंग्लिश की ये जो रिस्ट्रिक्शंस है, कंडीशन है, यहाँ तक कि अ, जो है उनके इंटरव्यू अगर इंग्लिश में अच्छे से नहीं बोल पा रहे हैं तो कोई भी कंपनी को सिलेक्ट नहीं करती। हम्म, एक कई केसेस जो हैं और ऐसे देखने को मिलता है, मैंने अ, कई एग्जाम्पल ऐसे देखे कि एक्स्ट्राऑर्डिनरी टैलेंटेड स्टूडेंट्स जो अपने आप को एक्सप्रेस नहीं कर पा रहे हैं इंग्लिश में प्रॉपरली, और जो है आज जो है वो जॉबलेस है, या तो फिर उनको बहुत ही जो है जो जहाँ पे उनको बैठना चाहिए वहाँ पे नहीं बैठ पा रहे हैं। तो इस चीज को आप कैसे उनको गाइड करेंगे? क्या इंग्लिश को सीखने का कोई आसान तरीका है? क्योंकि आपको इसके लिए एक माहौल चाहिए, एक वो चाहिए, जैसे आप, आप यूके में हैं, वहाँ पे हंड्रेड परसेंट इंग्लिश इन्वायरमेंट, वहाँ तो ऑटोमेटिकली एक अ, बोलना ही बोलना है। लेकिन नॉर्थ इंडियन जो है, स्पेशली जो हिंदी जोन्स के स्टूडेंट्स हैं, वो कैसे अपने आप को इससे हटें और इस फोबिया को कैसे हटाएँ और अभी कैसे सीख सकते हैं इन सब चीजों को लेकर, इसमें आपका क्या इनपुट रहेगा?
देखिए, इंग्लिश एक बहुत ही सिंपल लैंग्वेज है, बहुत ही इजी लैंग्वेज है।
हाँ।
और if you are going to compare with Hindi, अगर हिंदी के साथ कंपेयर करने जा रहे हो तो हिंदी से तो बहुत ही ज़्यादा सिंपल लैंग्वेज है, क्योंकि हिंदी इतना आसान नहीं है, वो तो हम लोगों का मातृभाषा है इसलिए हम आराम से बात कर लेते हैं, पर इतनी आसान नहीं है हिंदी बोलना और हिंदी में लिखना और सब हिंदी को पढ़ना, ठीक है।
हम्म। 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 हम्म।
तो बस इंग्लिश के लिए आपको क्या चाहिए? प्रैक्टिस।
हम्म।
फाइन।
हम्म।
आप अपना घर का एनवायरनमेंट, अपने फ्रेंड सर्कल का एनवायरनमेंट इस तरह से बना लो कि मतलब आप अगर आप बात करोगे तो इंग्लिश में बात करोगे दूसरा जवाब देगा तो इंग्लिश में जवाब देगा।
हाँ।
अगर इस चीज़ को आप एक महीने भी रिपीट कर पाए मैं बहुत सारे लोग तो कम बोलते हैं ट्वेंटी वन डेज़ और समथिंग बट मैं आपको एक महीने बोल रहा हूँ।
हाँ। हाँ। हाँ।
एक महीने भी आप इसको रिपीट कर पाए मतलब एक महीने तक आपको हिंदी का एक वर्ड यूज़ नहीं करना है घर में।
हाँ। हाँ।
आपको केवल इंग्लिश में ही बात करनी है चाहे जैसे आए गलत सही जैसा बोल रहे हैं बस बोलते जाओ बोलते जाओ बोलते जाओ बोलते जाओ जो भी है।
हम्म।
ठीक है? तो आपको एक महीने बाद आपको मतलब फ्लुएंट तो नहीं पर इतना कॉन्फिडेंस आ जाएगा आपको कोई इंग्लिश में बात कर रहा है तो आपको सामने वाले को समझा सकोगे।
हम्म। हम्म।
ये मतलब क्या मैं जवाब दे सकता हूँ इस चीज का इंग्लिश में ठीक है?
हम्म। हम्म।
इस तरह से आप अगर प्रैक्टिस करते जाएँगे आगे एक महीने दो महीने तीन महीने चार महीने पाँच महीने तो एक पॉइंट ऐसा आएगा कि जिसमें आप मतलब एक तरह का मतलब almost you will be good almost you will be good in English you can communicate the friend person.
हम्म।
तो यही सारी चीजें हैं बस प्रैक्टिस होना चाहिए।
हम्म। हम्म।
मैं अपना बताता हूँ मैंने एमसीए से पहले मुझे कम्युनिकेशन स्किल अच्छा नहीं था मेरा इंग्लिश इंग्लिश कम्युनिकेशन स्किल।
हम्म। हम्म।
तो एक कोचिंग ज्वाइन की हमने मथुरा में मथुरा में से जहाँ एमसीए था मेरा।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो उस कोचिंग में कुछ नहीं था केवल प्रैक्टिस कराते थे।
हम्म।
ठीक है?
हम्म।
मैं हार्डली फिफ्टीन डेज़ उस कोचिंग में गया। फिफ्टीन डेज़ में मैं समझ गया कि मुझे क्या करना है क्या नहीं करना है और मुझे कोचिंग में तो बिल्कुल आना ही नहीं है।
हम्म। हम्म।
ये मैं समझ गया।
हम्म।
और घर पे बैठा मैं अपना एक फ्रेंड को साथ में लिया और हमने मतलब आपस में कन्वर्सेशन करते थे और इवन मैं अकेला रहता था अपने रूम में अकेला रूम लेके रहता था मैं वहाँ पे।
हम्म। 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 हम्म।
तो गेट बंद किया अपना बेड पे बैठे बैठे अकेले ही बातें करता था इंग्लिश में।
हम्म। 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 हम्म।
तो वो सारे मतलब प्रैक्टिस अगर प्रैक्टिस चाहिए। तो मेरा एमसीए फाइनल ईयर तक काफी अच्छा इंग्लिश हो गया था मतलब जिससे कि मतलब लोगों से कम्युनिकेट अच्छे से कर सकता था प्रेजेंटेशन अच्छे से दे सकता था that's all.
हम्म। नहीं, सबसे ज्यादा जो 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 मैं कम्युनिकेट करता हूँ स्पेशली गाँव के बच्चों से आ, उनके अंदर एक बहुत बड़ा डर है। वो अपने आप को मान लिए हैं कि इंग्लिश सबसे मतलब बहुत ही टफ सब्जेक्ट है या इंग्लिश बहुत ही टफ है, और जिसकी वजह से जो है वो एफर्ट्स भी नहीं डाल पाते वो डर की वजह से, जो अंदर दिमाग में एक डर घुस गया है है ना। तो ये और वो काफी लंबे टाइम तक उनके साथ सालों तक रहता है वो डर, और जिसकी वजह से वो धीरे धीरे अपने डायरेक्शन को दूसरी दूसरी दूसरे साइड में वो जो है खो बैठते हैं। क्योंकि एक एग्जांपल लूँगा, मेरा छोटा भाई अभी एमबीए कर रहा है, और एमबीए जो है इंग्लिश में अगर उसको पाइथन प्रोग्रामिंग में बताऊँ तो जो है उसको उतने अच्छे समझ में नहीं आती। अगर मैं वही हिंदी में अच्छे से बताता हूँ कि प्रोग्राम्स को कैसे करना है, फंक्शन कैसे बनाना है, तो अच्छे समझ में आती है। तो वो हमेशा यही बोलता है कि भैया आप हमें सिर्फ हिंदी में पढ़ाइए, इंग्लिश का नाम मत दिया करें, हैं। तो ये चीजें जो है मैं अपने घर में भी ये चीजें देखा और उसके साथ साथ कई बच्चे जो हैं, तो ये ये काफी बड़ी समस्या तो है। और ये, ये जो है इतना जो
समस्या है जो आपको वो सलमान खान एक एडवर्टाइज में बोलता है ना, डर के आगे जीत है, वो माउंटेन में चढ़ के, तो वही है, वो सही है।
हम्म।
अगर आप इसको डर को क्रॉस करोगे तभी आपको विक्ट्री मिलेगी, है ना।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो वो तो आपको क्रॉस करना ही पड़ेगा डर, क्योंकि ये डर की वजह से बहुत कुछ मतलब लोगों के साथ हो चुका है, मतलब लोग कुछ करना ही नहीं चाहते हैं डर की वजह से, तो उसको क्रॉस करना पड़ेगा तभी आप मतलब आगे जाएंगे।
हम्म। हम्म। तो संदीप सर, मुझे लगता है कि बहुत सारी जानकारी मैंने आपसे ली। अ- अभी तो देखा जाए तो बात करने के लिए बहुत सारी हैं, लेकिन जैसे कि research paper, top research paper कैसे लिखे जाते हैं, उनमें प्रॉब्लम कैसे आइडेंटिफाई की जाती है, बहुत सारे हैं, लेकिन इनका चर्चा हम कभी भी नेक्स्ट कभी मीटिंग में करेंगे। लेकिन ये अ, इस वीडियो का अ, माध्यम से शायद है कि कुछ बच्चों के लिए ये मोटिवेटिंग पॉइंट रहे कि आपकी जो जर्नी है एक गांव और छोटे कस्बे से लेके आज जो है वर्ल्ड की टॉप सिटी में पहुंचने तक की जो कहानी है, शायद उनको तक, अ, उनके तक पहुंचे और वो इंस्पायर्ड हों, उनको भी जो है एक पढ़ने की और आगे बढ़ने की और अपने फैमिली के बैकग्राउंड को सुधारने की, माँ बाप के जो है सपनों को और you know ऊंचा उठाने का जो है एक जो अलग जज्बा उनके अंदर आए, ये सब चीज़ों का जो है ज़रूर शायद है कि लोगों तक पहुंचे, ये हमारा मकसद था। तो thank you so much for connecting, connecting through KramfoTech. I really thanks a lot.
Yeah, thank you. Thank you very much, Mr. Ram, for inviting me uh, for this session. And uh, I also hope like uh, this session will be helpful for some of the students, especially specifically for the Hindi speaking students. And that's why we created this session in Hindi, so they can understand the points, like what we should do and uh, we should not do. If like some student want to ask the questions related to career or like they are facing problem in the career, career and like they are thinking like how, what to do in the future, then they can consult with me also. No problem. Thank you. Thank you very much.
Thank you sir, thank you so much.